Hello everyone, welcome to Jay Academy. एक बार सारे मेरे प्यारे बच्चों का फिर से स्वागत है जय अकेडमी के शानदार प्लेटफॉर्म पे। जल्दी जल्दी आ जाओ भाई, बहुत देर से देख रहा हूँ आज नए बच्चे भी हैं और बहुत गप्पे लगा रहे हैं सारे के सारे हैं। जल्दी जल्दी आ जाइए बेटा, फिर कुछ चीजों को लेकर डिस्कस करेंगे, फिर से वापस वही सवाल हमारे। जल्दी से आ जाओ फटाफट, जल्दी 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 से आ जाओ। टेक टीम कहाँ रह गए सर? सर आ चुके हैं, मैं दिख रहा हूं सभी को। बच्चा पार्टी एक बार बता दो मैं दिख रहा हूं। Good evening, good evening Neha Sharma, good evening, बहुत बढ़िया। अरे सर आपकी लाइन कौन सी वाली? हाँ, welcome back to Jay Academy. एक बार सारे मेरे प्यारे बच्चों का फिर से स्वागत है जय अकेडमी के इस शानदार और अमेजिंग प्लेटफॉर्म पे। हाँ ये बात तो है, शैलजा मिश्रा बिल्कुल बेटा। चलिए शुरू करते हैं। गुड नाइट अखी ट्यूटोरियल। ओके बेटा, आप सोना चाहते हैं आप सोने जा सकते हैं बेटा। कौन सा चैप्टर है ये तो मेरे लिए भी सरप्राइज है। Radhe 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 Radhe, good evening good evening good evening Sanika Malgude good evening बेटा। अभय प्रताप गुड इवनिंग बेटा, good evening. Sakshi Patel good evening. देखो बेटा सारे बच्चे जल्दी से आ जाओ एंड फटाफट से अटेंडेंस यानी कि वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, because उसके बाद में हम शुरू करेंगे 2000 MCQ क्वेश्चन के वो एक आगे का स्टेप जहां पे हम स्टेप बाय स्टेप चीजों को लेके बढ़ रहे हैं। जल्दी से आ जाइए। यस सर, यही लाइन, क्या बात है। <laughs> चलिए शुरू करें बेटा क्लास को। एंड क्लास को शुरू करने से पहले सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि वो यहाँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी चीजें दे रखी है, उसको जाके ज्वाइन करिए। एंड डेफिनेटली कुछ और नई अच्छी चीजें आपके लिए लेके आ रहा हूँ। व्हाट्सएप पे बेटा एक ग्रुप लेके आ रहा हूँ आप लोगों का। हाँ, अब उसमें वो बच्चे ऐड हो सकते हैं जिनको थोड़ा सा अपने नंबर को लेके रहता है कि मेरे नंबर की प्राइवेसी का मुझे दिक्कत नहीं है, मैं हैंडल कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, वो बच्चे व्हाट्सएप के ग्रुप में ऐड हो सकते हैं बेटा। अब ऐसा नहीं कि व्हाट्सएप के ग्रुप में कुछ ऐसा कंटेंट आपको मिलेगा जो हो सकता है आप वंचित रह जाओ, बिल्कुल नहीं होगा। तो मेरी जितनी भी बच्चियां हैं जिनको ऐसा लगता है कि सर मेरे को नंबर शेयरिंग का इशू है, मैं व्हाट्सएप के ग्रुप में ऐड नहीं हो सकती हूँ, आप मत होइएगा बेटा, ठीक है। बाकी सारे बच्चे व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और हाँ, आप अगर मान लो दो चार ऐसे होते हैं मजनू टाइप के लोग, तो उनसे आप हैंडल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर हाँ वो मजनू अगर ग्रुप में दिखते हैं आप हमको बताइएगा, डेफिनेटली उन पे टू फोर डी का छिड़काव कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये चीजें मैं आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूँ। तो व्हाट्सएप का ग्रुप होगा और टेलीग्राम का ग्रुप होगा, ठीक है। एंड व्हाट्सएप का चैनल है ऑलरेडी बेटा। देखो व्हाट्सएप पे चैनल अलग चीज है, ब्रॉडकास्ट अलग चीज है और व्हाट्सएप का ग्रुप अलग चीज है।
तीनों चीजें सेपरेट है, तीनों अलग अलग टाइप के बच्चों के लिए है। तो व्हाट्सएप का ग्रुप और व्हाट्सएप का चैनल सबके लिए, व्हाट्सएप का ब्रॉडकास्ट सबके लिए डेफिनेटली नहीं है। क्लियर? देखते हैं। तो ध्यान रखना बेटा, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेगी। क्लियर है? तो ये आप ध्यान रखोगे। हाँ, तो आप व्हाट्सएप के ब्रॉडकास्ट में, व्हाट्सएप के चैनल पे आपको सारे के सारे जो लिंक हैं वो अबाउट सेक्शन में मिल जाएंगे बेटा। हाँ, व्हाट्सएप के ग्रुप और टेलीग्राम के ग्रुप के अभी नहीं मिलेंगे, वो ऐड कर दूंगा मैं। व्हाट्सएप के चैनल्स वगैरह को मिल जाएंगे, आप डेफिनेटली वहां पे ऐड ऑन होइए बेटा, सारे के सारे बच्चों। एंड डेली बेसिस पे चीजें आपको मिल रही है, फिजिक्स के अंदर आपको क्वेश्चंस मिल रहे हैं, इंस्टाग्राम के स्टोरीज वगैरह में आपको चीजें मिल रही है, हर चीज प्रॉपर मैनर में जा रही है और इसको और बेहतर मैं करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। टेलीग्राम चैनल को डेफिनेटली बेटा आप ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि पीडीएफ वगैरह सारी चीजें यहाँ पे आपको मिलती रहती है। कोई भी इशू हो आपके जय सर आपके साथ है बेटा, आप उनको डेफिनेटली कॉल कीजिए, आप डेफिनेटली उनको कॉल कर सकते हैं। कॉल उनको मतलब मेरे को ही कॉल करना बेटा, जय सर और कोई नहीं है, जय सर मैं ही हूं नए बच्चों, ठीक है। तो डेफिनेटली आप मेरे को कॉल कर सकते हैं। ये व्हाट्सएप नंबर बेटा eight six one nine eight five zero five three two, तो इस नंबर पे आप मेरे को कॉल करिए अगर आपको कोई दिक्कत होती है, eight six one nine eight five zero five three two. और इन नंबर को सेव जरूर रखिएगा, because यहाँ पे मैं कई बार बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस डालता हूँ बेटा अपने शॉर्ट्स यानी स्टेटस के माध्यम से, तो आप उनको भी देख पाओगे बेटा। क्लियर है? अच्छा, ग्रुप, ग्रुप में तो हम शरीफ बच्चे हैं, क्या बात है, बिल्कुल एजुकेशन वाला बिल्कुल करते हैं बेटा, बिल्कुल करते हैं, ठीक है। तो आज की क्लासेस को शुरू करेंगे। टू थाउजेंड एमसीक्यू क्वेश्चन की सीरीज चल ही रही थी बेटा, आप सभी को पता है। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं, बाकी सारी बातें बीच में अपने आप होती रहेगी। हाँ, एक चीज मैं दिखाना चाहूंगा बीच में, यहाँ पे वंदना बेटा अभी भी जुड़ी हुई है ना, आ, ये रही, ये वंदना बेटा के ही मैसेजेस हैं, क्योंकि ये उन व्हाट्सएप के बच्चों के मैसेज हैं जिन्होंने टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के अंदर अमेजिंग रिजल्ट दिए बेटा, एंड डेफिनेटली बहुत सपोर्ट और प्यार आपका मिला, तो मुझे लगा कहीं ना कहीं यार मेरे को बच्चों के साथ शेयर करना चाहिए चीजें, तो मैं लेके आ गया। चलिए आ जाओ फटाफट से। आप किसी बच्ची ने गेस किया था कि चैप्टर नंबर फाइव, तो बिल्कुल बेटा आप सही हो, चैप्टर नंबर फाइव, और चीटिंग भी की आपने, पहले दिख गया था आपको क्वेश्चन है ना। चलिए वापस लेके आ जाते हैं हम हमारी घड़ी को, यानी वक्त हमारा। तो घड़ी साहिबा आ जाइए, तो आ चुकी है घड़ी साहिबा। हिलेंगे नहीं क्या ये? गुस्सा है हमसे, गुस्सा मत रहिए यार। घड़ी साहिबा बुरा मान गई है कि सर हम नहीं आएंगे। ऐसा क्यों लग रहा है बोर्ड ही बुरा मान गया? नहीं, बोर्ड तो बुरा नहीं मान रहा है।
ओ बोर्ड बुरा मान गया है, बाकी और कोई चीज़ थोड़ा सा लैग हो रहा है ना चीज़ों में। ओके करते हैं, थोड़ा सा इसको टाइम लेते हैं, चीज़ें अपने आप मूव ऑन हो जाएगी बेटा। ओके आई थिंक अब बेटर है। या बोर्ड गुस्सा हो जाता है, जैसे हम घड़ी को लेके आते हैं तो गुस्सा हो जाता है कि मेरे होते हुए आप घड़ी को कैसे लेके आ गए, है ना। चलिए क्वेश्चंस के आंसर मिलने लग गए हैं, क्या बात है, बहुत बढ़िया। क्या बोला गया बेटा, the segregation of allele on one trait did not have any effect on the segregation of alleles on a different traits. This is the based on एक गुण पर युग्म विकल्पी के पृथक्करण का दूसरे युग्म के युग्म विकल्पी के पृथक्करण पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, यह किस पर आधारित है? इस नियम को क्या बोलते हैं? अच्छा ऑप्शन हिंदी में नहीं है इस बार, है ना? ओके टेक्निकल टीम को डांट लगानी पड़ेगी कि मेरे हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए भी ऑप्शन हिंदी में डाला करो भाई। तो डेफिनेटली कल से आपको हिंदी में चीज़ें मिलेगी बेटा, है ना, ऑप्शंस भी मिलेंगे। मैंने पहले उनको बोला था, लेकिन हो सकता है उनकी आदत की वजह से उन्होंने नहीं किया हो। नेक्स्ट टाइम डेफिनेटली आपको हिंदी में मिलेंगे ऑप्शंस। आंसर सी आ रहे हैं, मैं देख ही नहीं पाया पहले किस बच्चे ने आंसर किया इस बार, बट किस किस ने सही आंसर किया मैं बता देता हूं। सही आंसर इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट डेफिनेटली सही आंसर सी है बेटा। गडे विशाल जी सही है, रेनू चौधरी जी बेटा पहली बार आए हैं, वेलकम है आपका। एंड फटाफट जाके चैनल को लाइक करके आइए, सब्सक्राइब करके आइए बेटा। वंदु बेटा सी आंसर, विजय लक्ष्मी जी सी आंसर, क्या बात है। प्राची बेटा सी आंसर, बिल्कुल मेरे सर, मेरे ही खुद के नंबर बेटा। अर्जुन जी क्या कह रहे हैं बेटा आप? डॉक्टर किरण आ, बहुत बढ़िया, सी आंसर, क्या बात है, बहुत बढ़िया। शैलजा मिश्रा सी आंसर, बहुत बढ़िया, सारे बच्चों का करेक्ट आंसर है बेटा। देखो युग्म विकल्पी दूसरे युग्म विकल्पी से क्या रहता है, इंडिपेंडेंटली रहता है, यानी कि अलग रहता है। क्या रहता है, अलग रहता है। तो अलग रहता है इसका मतलब मैं ये बोल दूं कैसे, जैसे ये है बेटा, ये कैपिटल टी स्मॉल टी है, तो ये अलील अलग, ये अलील अलग, ये तो सेम ही कैरेक्टर है। लेकिन जब हम बात करते हैं राउंड एंड रिंकल को लेके, राउंड एंड रिंकल को लेके, तो यहां पे ये दोनों एक दूसरे पे क्या नहीं करते, एक दूसरे पे इंपैक्ट नहीं डालते, प्रभाव नहीं डालते। क्यों नहीं डालते बेटा प्रभाव? क्योंकि हर अलील अपने आप में अलग निकलता है। तो यानी ये बनाएगा ऐसे, ये बनाएगा ऐसे, और ये बनाएगा ऐसे, और ये बनाएगा छोटा वाला डब्ल्यू। तो हर अलील अपने आप अलग हो जाता है, इसीलिए एक दूसरे पे क्या नहीं करते, प्रभाव नहीं डालते। इसी को बोलते हैं इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। क्या बोलते हैं बेटा? इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, ठीक है, स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम होता है बेटा। तो करेक्ट आंसर सभी के बच्चों के थे। अब देखते हैं, अब काउंट करूंगा मैं कि करेक्ट आंसर कौन करता है विद द टाइम और विद द मैनर। अकी ट्यूटोरियल जी, रेणु चौधरी सी आंसर, आप सभी ने सही आंसर दिया बेटा। अब एक प्रॉपर मैनर में, यानी कि आप पहले क्वेश्चन लिखोगे, उसके बाद में उसका ऑप्शन नंबर, मतलब क्वेश्चन का नंबर लिखना है, फिर आपको ऑप्शन टिक करना है, ठीक है। चलें, तो अब इस क्वेश्चन का आंसर ये मैंने एक्सप्लेन कर दिया बेटा। ये थ्योरी पोर्शन में आपको सारी चीजें मिलेगी, तो डेफिनेटली आपको इसको यूज करना है, ठीक है। टेलीग्राम पे जुड़ना बहुत जरूरी है, बिकॉज अब वहां पे एमसीक्यू सीरीज होने वाली है, यानी कि वहां पे अब होगी प्रैक्टिस, वहां पे अब होगी प्रैक्टिस।
इस पे आ जाओ। Gene that show tendency to be inherited together to known as, क्या बोला गया बेटा यहाँ पे? जो जीन एक साथ विरासत में मिलने की प्रवृत्ति दिखाते हैं, मतलब बेटा एक साथ आएंगे वो आएंगे तो, नहीं तो आएंगे ही नहीं ससुरा। मतलब कहने का मतलब है कि दो चिंटू मिंटू यार है, चंगू मंगू यार है, चंगू दिखेगा तो मंगू भी होगा, मंगू दिखेगा तो चंगू भी होगा। तो यानी चंगू मंगू क्या है, एक साथ रहते हैं। साथ मतलब सह, और एक लग्न होता है, लग्न मतलब एक साथ रहना। जैसे शादी में लग्न करते हैं ना, तो वहां क्या होता है, लग्न का मतलब अब वो एक साथ रहेंगे, इसका मतलब सहलग्न की बात हो रही है। हिंदी वालों चीजें जुड़ रही है। Thank you बेटा। इसका आंसर करिए जल्दी से। अभय प्रताप जी करेक्ट आंसर आ रहा है आपका, देखते हैं सी ऑप्शन बहुत सारे बच्चों आ, आ करेक्ट ऑप्शन सबसे पहला दिया है गुड्डू भैया ने, यानी वंदना बेटा ने, बहुत बढ़िया बेटा। Renu Chaudhary correct answer, Neha Sharma correct answer, Abhay Pratap ji correct answer, क्या बात है। मौसम बहुत बढ़िया बेटा, correct answer. Renu Chaudhary correct answer, बिल्कुल। कुछ बच्चे ऑप्शन बी भी कर रहे हैं। होमोलोगस नहीं होता बेटा, होमोलोगस मतलब होता है जगह, प्लेस। जैसे आपके घर की कोई जगह है ना, तो लोगस मतलब क्या होता है, जगह, और होमो मतलब एक जैसी। तो ऐसे जीन जिनकी जगह एक हो, होमोलोकाई हो, ठीक है, तो प्लेस सेम होना चाहिए। होमो मतलब सेम हो गया, हेटेरो मतलब अलग हो गया, क्लियर। तो यहां पे बोला कि सेम सेम दिखना चाहिए, तो वो क्या होता है, लिंकेज। क्या होता है, लिंकेज, सहलग्न, लिंक है, जुड़े हुए हैं, जहां तुम जाओगे वहां पीछे पीछे मैं आऊंगा। Clear, correct correct correct. अब सबने सब सही किया है। आखिर ट्यूटोरियल बेटा अभी भी आपका आंसर बी कैसे आ रहा है? और भाई आप लोग आंसर करो, आगे क्वेश्चन नंबर नहीं लिख रहे हो। देखो विजय लक्ष्मी जी ने कैसे आंसर किया है, टू का ए, बहुत बढ़िया, ठीक है। आगे चलें, इसका आंसर करो जल्दी से। Giant polytene chromosome are found, यानी विशाल पॉलिटीन गुणसूत्र किसमें पाए जाते हैं भाई? मतलब ऐसे गुणसूत्र, ऐसे क्रोमोसोम जिनमें बहुत सारे जीन्स होते हैं, उन वो कहां पाए जाते हैं इनमें से बताओ। एग ऑफ फ्रूट फ्लाई मतलब फलमक्खी के अंडों में, salivary glands of larva fruit fly, फल मक्खी के लार्वा की जो आपकी सलाइवरी ग्लैंड होती है, यानी जो लार ग्रंथियां होती है उसके अंदर, सलाइवरी ग्लैंड ऑफ अडल्ट के अंदर यानी वयस्क फल मक्खी में, या फिर इन सभी के अंदर पाई जाती है, क्योंकि जातियां तो सभी fruit fly fruit fly fruit fly है। तो आंसर क्या है? अगर बच्चे सोचते हैं जो गलती करते हैं, कोई बात नहीं बेटा, डॉक्टर किरण जी गलत हो गया, गलतियों से सीखना है अपने को। अंजलि कुमारी बहुत करेक्ट आंसर बेटा, शैलजा जी बिल्कुल बेटा, गड़े विशाल जी करेक्ट आंसर, हंसते रहो, हेलो हेलो बेटा, नाम प्यारा है आपका, बिल्कुल हंसना ही जिंदगी का मकसद होना चाहिए बेटा आपके, because रोने से या टिंडे जैसा मुंह करने से प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं होती है।
चलिए आ जाइए। खुशबू कुमारी भी आ चुकी है, क्या बात है। थर्ड का ऑप्शन बी जा रहा है इनका, देखते हैं बी है कि नहीं है। बी, बी आंसर बी, क्या बात है वंदना जी, एकदम करेक्ट आंसर है आपका, बहुत बढ़िया। साकेत शर्मा बी आंसर, सबको आता है भाई ये आंसर तो। साक्षी पाटिल बेटा हेलो, बेटा हेलो। अभय प्रताप जी बी आंसर, गजब। मेरे को तो लगा था ये आंसर बच्चों गलत करके आओगे, क्यों? क्योंकि मेरे को लगा आप लोग सोचोगे सर फ्रूट फ्लाई है, फ्रूट फ्लाई है, फ्रूट फ्लाई है, सब तो सेम ही है, तो जीन तो सेम ही रहेंगे, लेकिन ऐसा नहीं देखने को मिलता। सर ये तो फर्स्ट टाइम देखा है। रेनू चौधरी क्या बेटा क्वेश्चन, वही मेरे को भी यही लगा कि बच्चे गलती करेंगे, लेकिन मेरे बच्चे तो होशियार निकले यार, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर आपका सही है बेटा कि आपका salivary gland of larva, larva जो होता है फ्रूट फ्लाई का, उसके सलाइवरी ग्लैंड में आपको क्या मिलता है? जाइंट पॉलीटीन क्रोमोसोम मिल देखने को मिलता है बेटा। हेलो बेटा, हेलो, हंसते रहो बेटा, हेलो। आपका रियल नेम क्या है बेटा? करेक्ट आंसर है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा लगा मेरे को आपको ये जान के कि आपको ये चीज पता है। ध्यान देखो बेटा एक्सप्लेनेशन में, जैसे एक बच्चे को नहीं पता था क्योंकि पहली बार सुना था, इसलिए मैं पढ़ के बता देता हूँ। Polytene chromosome are the type of giant chromosome, मतलब बहुत बड़ा क्रोमोसोम जहां जीन नंबर ऑफ जीन ज्यादा होते हैं, which are many times longer to the length of normal chromosome, मतलब एक नॉर्मल क्रोमोसोम की जो लेंथ होती है उससे कई गुना बड़ा होता है, दुगुना तिगुना नहीं, कई गुना। विजय गौतम जी हेलो बेटा। Polytene chromosome are found in salivary gland of larva fruit fly and show several distinct dark stain bands. ये इतना लंबा होता है, इसके बीच में गैप्स देखने को मिलता है क्योंकि जीन बिखरे हुए होते हैं। तो जब जीन बिखरे हुए होंगे तो उनके बीच में गैप्स होंगे, पैचेस के फॉर्म में दिखेंगे, यानी जो चकतों के फॉर्म में दिखेंगे। कोई बात नहीं बेटा विजय लक्ष्मी जी, अब आपको याद रहेगा, मैंने कहानी सुना दी आपको, ठीक है। ओके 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 बेटा, ओके बता सर ने सुन लिया। आ, जय जी हेलो हेलो हेलो, क्या बात है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। आ जाइए बेटा। अनामिका साक्या गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग, मोस्ट welcome. एक बार सारे मेरे प्यारे बच्चों फटाफट से जाओ और वीडियो को लाइक करके आ जाओ, because इस क्वेश्चन का जो मैंने एक्सपेक्ट किया था उससे अल्टीमेट रिजल्ट दिया आप लोगों ने, मजा आ गया, मतलब शानदार। चलिए अब आगे चलते हैं क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन का पहला आंसर कौन देगा देखते हैं। टाइम आपके सामने है, time starts on one. An example of codominance is, यानी संप्रभुता का एक उदाहरण है। कोडोमिनेंस का मतलब क्या होता है? तुम मेरे साथ, मैं तुम्हारे साथ, हम दोनों एक दूसरे के साथ, तुम्हारे बिना मैं जी नहीं सकती, तुम मेरे बिना जी नहीं सकते। इसका मतलब दोनों ट्रेट्स एक साथ होंगे तभी क्या दिखेगा हमको, करेक्टर दिखेगा, लक्षण दिखेगा, प्रोटीन बनेगा। उसको बोलते हैं हम क्या, कोडोमिनेंस। क्लियर? थोड़ा स्किप करना होगा मुझे। ओके बेटा, कोई दिक्कत नहीं बेटा। Good evening, good evening, good evening. Sir English क्यों पढ़े हो, हिंदी पढ़ो प्लीज। ओके बेटा चलिए हिंदी पढ़ लेते हैं। अच्छा मैंने पढ़ा तो था बेटा, सर प्रभु तो हिंदी पढ़ा तो था बेटा, हिंदी में एक्सप्लेन भी किया मैंने आपको।
कर दिया लाइक, क्या बात है जया जी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। शाबिर खान, आंसर्स आने लग गए हैं बच्चों के, क्या बात है। बी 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 बी, क्या बात है। डॉक्टर खान सर क्लास में जुड़ने से पहले ही लाइक कर देते, क्या बात है बेटा, सो स्वीट ऑफ यू यार, इतना प्यार दे देते हो ना, मजा आ जाता है, मतलब लगता है बस आज क्लास जमदार होनी चाहिए। एक भी बच्चे के आंसर गलत। आ, रेनू चौधरी जी बेटा डी आंसर जा रहा है आपका, ह्यूमन आई कलर नहीं बेटा, ह्यूमन आई कलर नहीं होता बेटा, human eye colour is not a correct option. ध्यान रखिएगा एबीओ ब्लड ग्रुप, देखो बेटा सिंपल सीधी बात है, आपके पास में कौन है एबीओ के अंदर भाई, ए जीन है, बी जीन है। अगर तू अकेला रहेगा तो ये लो ए ए, तू अकेला रहेगा, सॉरी तू अकेला रहेगा तो बी बी, ठीक है। तो यहां पे बी कौन सा है, ये आई वाला आ जाएगा और ये जीरो, ठीक है। यानी कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा बेटा। अगर मैं सिंपली और बनाऊं तो आप ऐसे देखने को मिलता है आपको, कैसे कि सर इसके दो प्रारूप हैं, ये मिल सकता है या फिर ये मिल सकता है, दोनों के केस में ए ही होगा। बी के बारे में बात करें सर तो बी सर ढीठ है, कैसे सर, बी में भी ऐसा ही होगा, इसकी नकल मार रहा है वो। तो बी के केस में बात करें बेटा तो क्या होगा, वही सेम, यहां पे आई बी आई बी या फिर आई बी आई ओ, ये मिल सकता है। और एक क्या हो सर, दोनों आ जाएं सर, दोनों आ जाएं सर, आपका और मेरा नाम सेम है, बिल्कुल बिल्कुल बेटा, आपका और मेरा नाम बिल्कुल सेम है बेटा, बहुत सही कहा। विजय से देखो, विजय जी हैं, इनके नाम में वी है और पीछे जय, मेरा नाम सेम हो गया। जैसे हमारे फिजिक्स वाले सर हैं, उनका नाम भी विजय है, है ना। चलिए अब यहां बात करें, अगर ये दोनों सेम आ गए ससुरे तो क्या होगा, तो सर जब ये दोनों ससुरे सेम आ जाएंगे इसका मतलब एक का आई आएगा ना एक का बी आएगा। तो सर इसका मतलब यहां पे तीन ब्लड ग्रुप बन रहे हैं, दो दो एक साथ आ रहे हैं। सर एक और भी तो हो सकता है सर, इन ये दोनों ही एक साथ नहीं आए तो, तो एक नया ब्लड ग्रुप बन जाता है। कौन सा वाला बन जाएगा सर, वो बन जाएगा खाली हाथ, तुम भी खाली हाथ मैं भी खाली हाथ, एक ब्लड ग्रुप, दो ब्लड ग्रुप, तीन ब्लड ग्रुप और चार ब्लड ग्रुप। तो यहां चार ब्लड ग्रुप क्या है बेटा, human ABO blood group system में क्या मिलता है, कोडोमिनेंस, एक जीन ए का एक जीन बी का, दोनों का रोल इंपॉर्टेंट है इसमें। बात समझ में आई, इसलिए क्या दिखाते हैं ये सप्रभुता। बहुत बढ़िया, B is a correct answer बेटा। आप इस क्वेश्चन का आंसर करो जल्दी से, देखते हैं कौन करता है फटाफट से। Your time starts now. Bio पढ़ लो, बिल्कुल पढ़ लो बेटा। अच्छा मैं हट जाऊं क्या, जल्दी जल्दी आंसर करिए, आंसर आंसर, मजा आना चाहिए भाई।
रेणु चौधरी जी आंसर, गडे विशाल जी आंसर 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 आने चाहिए भाई लगातार। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Loop of Lampbrush chromosome present the site of, Lampbrush गुणसूत्रों कहां रहते हैं, किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? अब इसके ऑप्शन छुप गए हैं ना, मैं ऑप्शन लिख देता हूं। चलिए ऑप्शन है बेटा रेप्लिकेशन, पहला है रेप्लिकेशन, रेप्लिकेशन, दूसरा है बेटा ट्रांसक्रिप्शन, दूसरा क्या है ट्रांसक्रिप्शन, तीसरा क्या है बेटा हमारे पास सेल डिवीजन, एंड चौथा क्या है हमारे पास में क्रॉसिंग ओवर। इन चारों में से आंसर क्या है जल्दी से बताओ, बताइए बताइए बताइए। मेरी वॉइस बहुत अच्छी है, thank you बेटा सो मच। सर ऑप्शन नहीं दिख रहे, अब दिख रहे हैं, अब दिख रहे हैं, है ना। अब बताओ आंसर क्या है? Loop of Lampbrush chromosome present in the site. भाई जो लैम्ब्रश गुणसूत्र हैं उनका जो लूप है, चक्र बन जाता है, वो क्या प्रतिनिधित्व करता है कि वहां क्या हो रहा है, इनमें से कौन सा प्रोसेस हो रहा है, ये कौन, ये क्या बताता है, जल्दी से बताओ। विजयलक्ष्मी जी ये बड़ी बड़ी आंखों का मतलब क्या है भाई, बताइए। Sir I have to go, Arjun ji okay, अगर आपको ज्यादा जरूरी लग रहा है आप डेफिनेटली बेटा जा सकते हैं। ऑप्शंस आने लग गए हैं मेरे पास बच्चों के। आ, गुड्डू भैया इस बार गलत आंसर है आपका। साक्षी पटेल जी गलत आंसर है, नहीं पता है, नहीं पता है। ओके बेटा ध्यान रखना, जो लैम्ब्रश है ये बहुत प्यारा सवाल है। लैम्ब्रश जो है बेटा वो शो करता है आपके ट्रांसक्रिप्शन को, यानी कि बेटा आपका जो डीएनए है वो चेंज होता है जब एमआरएनए में, तो उस वक्त लैम्ब्रश क्रोमोसोम की कंडीशन बन जाती है और इस फिनोमेना को हम बोलते हैं बेटा ट्रांसक्रिप्शन। यानी कि DNA convert into mRNA is called a transcription, और इस दौरान जो आपका क्रोमोसोम है वो लैम्ब्रश लाइक स्ट्रक्चर में बन जाता है, यानी जो आपका क्रोमोसोम है वो लैम्ब्रश लाइक स्ट्रक्चर में शो हो जाता है, एक बुके लाइक स्ट्रक्चर बनता है बेटा। क्लियर? काना महोर जी बेटा welcome, welcome है आपका। नए नए बहुत सारे बच्चे आ रहे हैं, आरती यदुवंशी जी भी आ चुकी है, क्या बात है, और आते ही करेक्ट आंसर किया इन्होंने, मजा आ गया, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। अब आगे चलें, इसका आंसर समझ में आ गया बेटा क्या है आपका ट्रांसक्रिप्शन। इस पे आ जाओ, आंसर करो जल्दी से, टाइम स्टार्ट्स ऑन 6, जल्दी से आंसर करिए, जल्दी जल्दी जल्दी। सॉरी सर, ओके माफ किया, चलो इस बार गलत नहीं होना चाहिए। पर मौसम जी क्या हो गया, मौसम कैसे बिगड़ रहा है आपका? सर क्वेश्चन का ऑप्शन ही नहीं दिख रहा था, अभी दिख रहा है भाई, मस्त, दिखते ही आपने आंसर सही किया, मजा आ गया। जल्दी आंसर करिए विजय गौतम जी, आंसर पे ध्यान। बच्चा पार्टी आंसर क्या लिखा है? How can it be determined whether the present of progeny is homozygous और हेटेरोजाइगस? कैसे पता चलता है कि जो जनक संतति है वो क्या है बेटा, हमारी समयुग्मजी है या विषमयुग्मजी है, यानी होमोजाइगस कंडीशन है या हेटेरोजाइगस कंडीशन। अत्यंत प्यारा सवाल है ये। कोई एग्जाम ऐसा नहीं है जहां पे सवाल पूछने की संभावना ही नहीं हो। अगर ये सवाल नहीं पूछा जा रहा है इसका मतलब एग्जामिनर फर्जी है, उसको सवाल पेपर बनाना ही नहीं आता है। बहुत प्यारा सवाल है ये, जल्दी आंसर करो, देखते हैं इस प्यारे सवाल का कितने बच्चे सही आंसर करते हैं। काफी बच्चे सही कर रहे हैं और काफी बच्चे गलत कर रहे हैं। मैं नाम लूंगा इस बार गलत जिन्होंने किया है, बट सही आंसर आ चुका है मेरे पास में नेहा शर्मा जी का। आ, सानिका मालगुटे बेटा गलत आंसर है आपका। खुशबू कुमारी गलत आंसर है आपका बेटा। बाकी आ, साक्षी पटेल जी बेटा गलत आंसर है आपका। बाकी सारे बच्चों का आंसर सही है बेटा, करेक्ट आंसर, बहुत बढ़िया। शाहिर खान जी क्या बात है, करेक्ट आंसर बेटा, शाबाश शाबाश। शबे प्रताप जी करेक्ट आंसर, मौसम जी करेक्ट आंसर। एक तो नकल जी बहुत हो भाई, करेक्ट बताते ही सबके आंसर करेक्ट आने लगते हैं एकदम से, मतलब जादू की छड़ी घुमाई है जैसे, हैं। करेक्ट आंसर, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। ध्यान रखना टेस्ट क्रॉस, टेस्ट क्रॉस एक ऐसा क्रॉस है जिसको बैक क्रॉस के अंदर लेके जाते हैं बेटा। नर्सिंग स्टूडेंट गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। नए सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है बेटा, बहुत अमेजिंग कंटेंट मैं लेके आता रहता हूँ, हर रोज क्लासें होती है बेटा, आठ बजे आप जरूर आके ज्वाइन करिए। एंड डेफिनेटली आप एक बार यूट्यूब पे प्लेलिस्ट पे जाके चेक करिए, आपको ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलते हैं, ठीक है। एंड जय अकेडमी का ऐप जो है उसको भी जरूर इंस्टॉल कीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा उनके सारे चीज़ों के, आप जाके एक बार सर्च आउट कीजिए, गो थ्रू कीजिए कि कैसा क्या चीज़ें आपके लिए फेवरेबल रहती है बेटा। साधना जी क्या बात है बेटा, बट आंसर गलत दिया आपने। Test cross is a correct answer बेटा। टेस्ट क्रॉस से ही हम पता लगा सकते हैं कि जो प्रोजनी है वो पैदा हुई, वो जिस जनक से पैदा हुई वो जनक क्या है, समयुग्मजी है या विषमयुग्मजी है। करेक्ट, आ जाइए बदमाशों। साक्षी जी को हंसी आ रही है कि चोरी पकड़ी गई, कहते हम चीटिंग कर रहे हैं। इसका आंसर करो, the expression of holandric gene. अब ये होलैंड्रिक जीन क्या होता है भाई, पहली बात तो ये सर मैंने तो पढ़ के बताया था, क्या बात है, बहुत बढ़िया बेटा कान्हा जी, बहुत बढ़िया। अर्पिता जी भी आ चुकी हैं, क्या बात है, बहुत सारे बच्चे जुड़ रहे हैं भाई, मजा आने वाला है सेशन में। लगातार आंसर करो, कंपटीशन फील होना चाहिए कि पहले कौन करता है। जय जी, जय जी भी हंस रहे हैं क्योंकि इन्होंने भी नकल मारी है, क्या बात है। शाहिर, शाहिर खान जी बिल्कुल आप नए बच्चे हैं बेटा, स्वागत है आपका एक बार फिर से। आप डेफिनेटली बेटा आपको बहुत अमेजिंग कंटेंट मिलेगा यहाँ पे जय अकेडमी पे, आप चैनल को विजिट करिए एंड डेफिनेटली बहुत अच्छी चीजें आपको देखने को मिलेगी बेटा यहाँ पे। अच्छा you are not नकलची, ओके।
सर कर दिए, क्या बात है, thank you बेटा, thank you, thank you. Sir हमने तो, हमने टीपा नहीं गुरुजी, टीपा नहीं है। <laughs> ओके तो आपने छापा हुआ है, टीपा नहीं है सर हमने। इसका आंसर करिए सर, आप एक बार क्वेश्चंस को हिंदी में भी पढ़ा कीजिए। बिल्कुल बेटा कान्हा जी, बिल्कुल पढ़ूंगा मैं, I definitely बेटा मैं पढ़ता हूँ। हाँ इसको मैंने नहीं पढ़ा, एक्सट्रीमली सॉरी। अच्छा हॉलैंड्रिक पर रुक गया था मैंने, तो इंग्लिश में भी नहीं पढ़ा बेटा। Holandric gene cause of following genetic trait, यानी कि आनुवांशिकी लक्षणों में से बात की गई है कि हॉलैंड्रिक जीन की अभिव्यक्ति निम्नलिखित आनुवांशिक लक्षणों का कारण बनती है। हॉलैंड्रिक जीन जो है वो कौन से लक्षण के लिए जिम्मेदार है, ये पूछा गया है। आ, ओसामा जी कितने चैप्टर्स हो गए हैं? I think चौदह या पंद्रह चैप्टर हो चुके हैं बेटा। हेलो एवरीवन, ये सीरीज चलती रहेगी, don't worry Osama ji, definitely आपकी पूरा कंप्लीट रिवीजन हो जाएगा। अच्छा नहीं किया था जय जी, ओके ओके बेटा ओके। आइए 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 जल्दी से आंसर करिए। इसका आंसर क्या है? सेवेंथ का, सेवेंथ का आंसर बच्चों ने डी किया है। साधना जी आपका गलत हो गया। खुशबू कुमार जी का करेक्ट आंसर है बेटा, खुशबू कुमार जी का करेक्ट आंसर। डॉक्टर किरण बिल्कुल विश्वकर्मा करेक्ट आंसर है, बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है बेटा साधना जी बिल्कुल। आ, विजय गौतम जी बिल्कुल नहीं है बेटा, आपका करेक्ट आंसर नहीं है। इस बार बहुत सारे बच्चे गलती कर बैठ रहे हैं। इसका correct answer is called D, hypertrichosis. Hypertrichosis क्या होता है पता है आपको? आपने सुना होगा कुछ लोगों के कानों पे बाल आ जाते हैं, है ना। जैसे ये हमारे चिंटू भैया, कौन है? चिंटू भैया। अब ये चिंटू भैया हैं और ये चिंटू भैया के कान है, और इन चिंटू भैया के कानों पे हमको कुछ ऐसे ऐसे बाल देखने को मिल जाते हैं। आपको देखने को मिलता है कई बार, तो हम लोग बोलते हैं ये भाग्यशाली इंसान है, बोलते हैं ना इसके पास पैसा बहुत है, माल पानी बहुत है। क्यों? क्योंकि हम बोलते हैं भाई ये इनके ये क्या है, कानों पे बाल उनके उगते हैं जिनके पास पैसा बहुत होता है। सानिका मालगुटे जी बेटा अभी उनकी ऐप में क्लासेस चली बेटा, वीकेंड टाइम पे उनकी क्लासेस आएगी बेटा। हाँ बिल्कुल नेहा शर्मा जी बिल्कुल। तो ये जो कानों पे जो बाल उगते हैं इसको बोलते हैं हाइपरट्राइकोसिस। कानों पे बालों का उगना is called a hypertrichosis. Clear है बेटा? तो ये बहुत लकी होते हैं, ऐसा ऑब्जर्वेशन देखने को मिलता है बेटा। तो किस किस के कानों पे बाल है भाई, कौन लकी है? बी एस सिंह जी क्या बात है बेटा, आपका पूरा नाम क्या है बेटा? हाइपरट्राइकोसिस is correct answer, आपने आते ही करेक्ट आंसर दिया बेटा, क्या बात है। तो ध्यान रखना hypertrichosis is the correct answer बेटा। हॉलैंड्रिक जीन जो है, हॉलैंड्रिक जीन, हॉलैंड्रिक का मतलब होता है मेल के अंदर करेक्टर शो करने वाले, स्पेसिफिकली मेल के अंदर बेटा। क्लियर? तो कानों पे बाल औरतों के नहीं आते, मेल में आते हैं बेटा, इसलिए हॉलैंड्रिक जीन के बारे में बात। हॉलैंड्रिक जीन का मतलब होता है सेक्स क्रोमोसोम वाई के बारे में बात की जा रही है। क्लियर? आगे चलें, इसका आंसर करो जल्दी, टाइम स्टार्ट्स ऑन 11। The method of DNA replication is, DNA प्रतिकृति की विधि क्या है भाई? डीएनए प्रतिकृति की विधि क्या है बताओ, कैसी विधि है डीएनए प्रतिकृति? मतलब डीएनए का एक रूप से दूसरे रूप में चेंज होना, ये किस बात पर डिपेंड करता है? आंसर करो जल्दी से। आपका एट का आंसर क्या है जल्दी से बताइए मेरे को। एट का आंसर क्या है? जल्दी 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 आंसर करिए फटाफट से। एट का आंसर क्या निकल के आएगा? तब तो मैं पढ़ता हूं। नोबिता, क्या बात है भाई, ये वंदना जी टिंडा कहां से आ गया बीच में? एक्सिस हेयर ग्रोथ, नेहा शर्मा बिल्कुल सही कहा आपने, बट कानों पे जो एक्सिस हेयर ग्रोथ होती है उसको बोलते हैं हम हाइपरट्राइकोसिस। विजय गौतम जी, इमोजीज बहुत आ रहे हैं भाई। सर ये टिंडा क्या है बेटा? टिंडा, और टिंडा होता है जब कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, लोग टिंडे जैसा कर लेते हैं। Thank you बेटा, thank you, आप सारे लोग बहुत अच्छे हो इसलिए मैं अच्छा हूं बेटा। एक्चुअली मैं हमेशा बोलता हूं नेगेटिव तो अपने को होना ही नहीं होता है भाई, क्योंकि टिंडे जैसा मुंह करने से प्रॉब्लम सॉल्व होती है क्या? नहीं होती ना। प्रॉब्लम तो सॉल्व होगी उसको डील करने से, उसके साथ लड़ने से। अब हम मुंह बना लेंगे ऐसे, मजा ही नहीं आ रहा है सर, कैसे करें? अरे बेटा अपना इंटरेस्ट लेके आओ, एक बार एफर्ट करो, आप चार छह घंटे बैठ के पढ़ो, टॉपिक अगर समझ में आया ना फिर सवाल पढ़ने बनाने मजा नहीं आया तो मेरे को बताना आप, बट एक बार तो मेहनत करनी पड़ेगी बेटा। जब बच्चा पैदा भी होता है ना तो सांस लेने के लिए उसको रुलाया जाता है। तो सोचो बेटा, जिंदगी में पहली चीज जो हम बाहर आके करते हैं वो है रोना हमारा। तो क्यों करते हैं? क्योंकि वो इंपॉर्टेंट होता है। और जिंदगी की वो पहली चीज जो बिना बाहर आए हम करते हैं वो होता है हम स्पर्म की रेस हम लगाते हैं, उसमें भी जीतते हैं, तो उसमें भी रेस लगानी पड़ती है ना बेटा। तो आपको दौड़ना पड़ेगा, टिंडे जैसा मुंह बना के चुपचाप बैठने से प्रॉब्लम सॉर्ट नहीं होती बेटा। चलो आ जाओ, आंसर भी आने लग गए हैं बच्चों के, क्या बात है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। आ, आ, आरती यदुवंशी बेटा डी आंसर नहीं है बेटा, डिस्ट्रक्टिव नहीं होता बेटा, सेमी कंजर्वेटिव होता है, क्योंकि एक स्ट्रेंथ तो कंप्लीट सेम रहती है और एक नहीं बनती है, it's called a semi. Semi मतलब आधा। जैसे अभी इंडिया का मैच होने वाला है सेमीफाइनल, तो आधा तो वो जीत चुकी है फाइनल के लिए, वही चीज बोल रही है ये। तो semi conservative mode of replication देखने को मिलता है बेटा डीएनए के अंदर। क्लियर? आगे चलें, इसका आंसर करो भाई फटाफट से। टाइम स्टार्ट्स ऑन थ्री, जल्दी जल्दी आंसर करिए। मैं देखता हूं कौन कौन बच्चों ने करेक्ट आंसर नाम दिए हैं तब तक। शाहिर खान, गाडे विशाल जी, शाहिर खान, विजय लक्ष्मी जी, क्या बात है, बहुत बढ़िया। अभय प्रताप जी बिल्कुल बढ़िया। देखो क्या बोला कि question, a DNA binding protein binds at the, DNA के जो बाइंडिंग प्रोटीन है वो कहां पर बंधते हैं? अब भाई कहां बंधेंगे वो? जहां उन्हें जगह मिलेगी। अब जगह कहां मिलेगी? प्रोटीन डीएनए खुद एक बड़ा मॉलिक्यूल है बेटा, तो इसकी जगह जो प्रोटीन इसे बाइंड करेगा वो भी बड़ा होगा, और बड़े प्रोटीन को बांधने के लिए बड़ी जगह चाहिए। और ग्रूव्स का मतलब होता है खांच, ग्रूव्स का मतलब क्या होता है? खांच। तो बड़ी खांच में बड़ा protein, correct answer is B. यानी मेजर ग्रूव्स में क्या जुड़े होते हैं बेटा? डीएनए के बाइंडिंग प्रोटीन जुड़े होते हैं।
क्लियर? शाबाश जय जी, शाबाश शाहिर खान, शाबाश वंदना बेटा, साधना जी करेक्ट आंसर, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। अब आ जाते हैं, और हाँ फॉर्मेट में आंसर नहीं दे रहे हो भाई, फिर मेरे को टिंडे जैसा मुंह बनाना पड़ जाएगा, तो या तो प्रॉब्लम सॉर्ट करो भाई मेरी, है ना। फॉर्मेट में जैसे देखो खुशबू कुमारी ने करेक्ट आंसर दिया है, विजय लक्ष्मी बेटा ने करेक्ट आंसर दिया है, फॉर्मेट में आंसर दो, नेहा शर्मा ने करेक्ट आंसर दिया है, शैलजा मिश्रा ने, मेहरा ने, नहीं शैलजा मिश्रा ने बहुत करेक्ट आंसर दिया है। चेतन राम भाई बेटा आपने आंसर जो गलत दिया है, ऊपर से फॉर्मेट भी गलत दिया है बेटा। C is not a correct answer बेटा, फॉस्फेट मॉलिक्यूल नहीं बेटा, फॉस्फेट मॉलिक्यूल एनर्जेटिक मॉलिक्यूल होता है, एटीपी के अंदर काम में आता है बेटा। ये हमारे शरीर में जो एनर्जी करेंसी है वो यही है ससुरा, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट होता है इसके अंदर, कौन सा वाला? इनऑर्गेनिक वाला। और ये इनऑर्गेनिक वाला फॉस्फेट ही हमको क्या देता है? हमको कुछ कर गुजरने की ताकत देता है, हमको कुछ कर गुजरने की ताकत देता है। ऐड आ गया, ये ऐड कैसे आ गया? चलो आ जाओ, अब आ जाए यहां पे आंसर बेटा, question number ten with the format, your time starts on three. जल्दी से जल्दी से आंसर करो, क्वेश्चन पढ़ता हूं मैं। A DNA denaturation can occur through DNA विकृतीकरण, विकृतीकरण के माध्यम से हो सकता है। मतलब डीएनए को कैसे तोड़ा जा सकता है भाई, डीएनए को कैसे तोड़ा जा सकता है, कोई बताएगा? जल्दी बताओ। डेटा स्लो चल रहा है, अच्छा थोड़ी सी क्वालिटी को लो कर दो बेटा, थोड़ी सी क्वालिटी को लो कर दो, मजा उतना उतना आएगा आपको, क्वेश्चन उतने कुत्ते बनेंगे आपसे, क्योंकि हर चीज मैं दोहराऊंगा बेटा। तो डीएनए डीनेचुरेट कैसे होगा? Unwinding of DNA molecule double strand, यानी कि हम डीएनए के दोनों टुकड़ों को ऐसे अलग कर देंगे। एब्जॉर्प्शन ऑफ, अच्छा इसको कैसे अलग करेंगे? जैसे बच्चियां अपनी चोटी खोलती है तो चोटी में तो तीन धागे होते हैं, लेकिन अगर दो हुए तो? सर आपको कैसे पता, आप चोटी बनाते हो? नहीं बेटा मेरे तो बाल उड़ रहे हैं, क्या ही बनाए। तो अब आप सोचो कि अनवाइंडिंग ऑफ डीएनए में क्या हो रहा है। अनवाइंडिंग ऑफ डीएनए में डबल स्ट्रैंड को खींच के अलग कर दिया, क्या ऐसा होता है क्या? Sir absorb a UV rays, UV rays को एब्जॉर्ब कर ले तब होगा क्या? Decrease of hydrophobic interaction, hydro पानी से डर, फोबिक पानी से डर अगर बढ़ा देंगे तो हो जाएगा क्या? बिल्कुल, क्योंकि पानी से डर बढ़ा दोगे तो बेस के साथ में क्या है, एच बॉन्डिंग है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, और हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहां बनती है? फोन पे। हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनती है फोन पे। अब ये फोन पे बोलते आधे लोगों का ध्यान पता नहीं कहीं चला गया, क्या सर फोन का टाइम भी हो गया है, बदमाशों पढ़ लो, यही साथ रहेगा। तो बेटा यहां बात करें एटीजीसी, एटीजीसी, तो एटीजीसी में जीसी रिच डीएनए किसमें होता है भाई? प्रोकैरियोट्स में। किसमें होता है? प्रोकैरियोट्स में होता है बेटा। और एटी रिच डीएनए किसमें होता है? यूकैरियोट्स में। किसमें होता है? यूकैरियोट्स में। अब यहां तीनों में ही डीएनए टूट सकता है, यहां तीनों में ही डीएनए, तनुजा शर्मा भी आ चुकी है, क्या बात है बेटा, welcome है। इससे डीएनए टूटता है, याद करो स्नो ब्लाइंडनेस होती है, स्नो ब्लाइंडनेस होती है यूवी रेस से, याद करो।
है ना। आपके ट्वेल्थ की इकोलॉजी एनसीईआरटी में टॉपिक दे रखा है बेटा, तो तीनों से ही टूटेगा सर, इसका मतलब correct answer is D. Clear है बच्चा पार्टी? C is not a correct answer Sakshi Patel बेटा, क्या बात है। चोटी बोलते चोटियों की बात शुरू हो गई है, मौका चाहिए। इसका आंसर करो जल्दी से। Your time starts on 8। Human genome project was focused on discovering the details of, भाई मानव जीनोम परियोजना का जो विवरण है वो किस खोज पर केंद्रित था? मतलब क्या चाहता था हम क्या खोज कर लें? ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट क्या चाहता था हम क्या खोज कर लें? ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट था क्या एक्चुअली में बेटा? ये हमारे जीन की खोज थी। कैसे? हर एवरी जीन, सर इसको खोजना क्या नहीं, इसको नहीं खोजना, इस जीन का क्या फंक्शन है उसको खोजना। अच्छा सर, उसके लिए तो हमको सारे जीन देखने पड़ेंगे, और जीन बैठे हैं क्रोमोसोम पे। कहां बैठे हैं? क्रोमोसोम पे। तो यानी हमको सारे क्रोमोसोम की क्या करनी पड़ेगी? स्टडी करनी पड़ेगी। क्या करनी पड़ेगी? स्टडी करनी पड़ेगी। तो अब यहां पे अब आंसर करो, मैंने कहानी थोड़ी थोड़ी आपको सुना दी। करेक्ट आंसर बच्चे कर रहे हैं, बट सोनम रेहांग जी आपका करेक्ट आंसर है बेटा सी, करेक्ट आंसर। भाई साहब मतलब थोक के भाव में गलत आंसर दिए बच्चों ने, हैं? एक भी बच्चे का स्लाइड में मेरे को आंसर सही नहीं दिख रहा है। या तो चुल्लू पर पानी मेरे को आपके लिए चाहिए या मेरे लिए चाहिए, है बच्चों? सर दोनों के लिए नहीं चाहिए, हम पढ़ लेंगे, आप पढ़ा दो बस हमको, है ना। अर्जुन जी हेलो बेटा, हेलो। एक ही बच्चे का सही आंसर दिखा मेरे को बेटा। अगर मैं यहां बात करूं ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट को लेके, आरती बेटा करेक्ट आंसर है, करेक्ट आंसर है सी बेटा, डी आंसर नहीं है। जंक डीएनए यानी पूरे डीएनए, जंक का मतलब होता है ग्रुप। अब क्रोमोसोम मैंने बोल दिया तो क्रोमोसोम का पिताजी कौन है? क्रोमोसोम का पिताजी डीएनए। तो पूरे डीएनए की स्टडी करना एक तरीके से, ह्यूमन जीनोम का मतलब 2.2 मीटर लंबे डीएनए की स्टडी करना कि उस पर कितने जीन है, क्या फंक्शन है उनका, हमको पता चल जाएगा। तो हम जेनेटिक बीमारियों की क्या कर पाएंगे? ट्रीटमेंट कर पाएंगे। क्लियर? हाँ सबका गलत हो गया है। जंक डीएनए, बिल्कुल बेटा बहुत बढ़िया, आरती यदुवंशी का करेक्ट आंसर है बेटा। अब चलो यहां पे इसका आंसर करो, your time starts on 10। जल्दी से आंसर विथ प्रॉपर मैनर में, यानी कि आपके जैसे डॉक्टर किरण जी बेटा आपने आंसर तो किया आपने बट गलत किया। सर मेरे लिए क्या बेटा, आपके लिए क्या? जय जी क्या आपके लिए क्या? सी आंसर। सर मेरा भी करेक्ट सी, क्या बात है, नकल मार के हैं।
सर मैं भी आ गई, क्या बात है बेटा, बहुत बढ़िया। मानसी जी आंसर्स आ गए हैं और मानसी जी ने आते ही आंसर सी सही किया भाई। ये कोई अच्छा इजी था क्या क्वेश्चन? ओ इजी क्वेश्चन था, तभी सबके आंसर सही आ रहे हैं। फादर ऑफ क्रोमोसोम डीएनए भाई साहब, या in fish technology, fish technology which fluorescence confirm a BCR ABL translocation, यानी कि प्रौद्योगिकी में यानी टेक्नोलॉजी के अंदर कौन सी प्रदीप्ति बीसीआर या एबीएल अनुवाद की पुष्टि करती है? यानी कि बेटा आपको कौन सा कलर जो है वो ये बताता है कि ट्रांसलेशन हो गया है, अनुवादन हो गया है, यानी कि प्रोटीन बन चुका है। ये बात कौन बताता है? तो ये बात बताता है येलो सिग्नल। कौन बताएगा? येलो सिग्नल, है ना? कौन बताएगा? येलो सिग्नल, करेक्ट है बेटा। यहां देखो, in fish a green signal indicate the presence of BCR gene. Green का मतलब क्या है भाई? ग्रीन कलर, इसका मतलब क्या है? जीन जो है वो का है, उपस्थिति है sir. And the red colour क्या बताएगा कि एब्सेंस ऑफ एबीएल जीन। अच्छा ये कौन सा जीन है? बीसीआर। कौन सा जीन? बीसीआर। और अगर बेटा मैं यहां बात करूं रेड कलर को लेके, तो रेड कलर क्या शो करेगा कि जो जीन है वो प्रेजेंट है, लेकिन कौन सा वाला? ABL sir. और रेड ग्रीन इन्फ्यूजन यानी कि आपका जो मिल जाएगा, इसका मतलब वो क्या है, ये पता चल गया कि ये आपस में जीन जो है वो क्या कर रहे हैं, ट्रांसलोकेशन कर रहे हैं। क्लियर? तनुजा शर्मा जी बिल्कुल हेल्प मांगिए बेटा। प्रतीक्षा यादव जी क्या बात है, ये भी आ चुकी है, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। संगीता प्रजापति जी बहुत बढ़िया। क्या रिप्लाई किया बेटा आपने, एक बार वापस कर दीजिए, मैं देख लेता हूं, है ना। चलिए क्वेश्चन पे आ जाओ जल्दी से। The nucleosome is composed of how many histone protein? Nucleosome कितने हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है भाई? न्यूक्लियोसोम कितने हिस्टोन प्रोटीन से बना होगा? ये बहुत बेसिक बहुत प्यारा सवाल है भाई, बहुत बेसिक बहुत प्यारा सवाल है। जल्दी से आंसर करो क्वेश्चन नंबर थर्टीन फटाफट से। टाइम स्टार्ट्स ऑन now. यानी न्यूक्लियोसोम कितने हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है, ये तो आंसर आना ही चाहिए आप लोगों को। सर मुझे आपकी हेल्प चाहिए, टेल मी। बेटा मैंने बताया आपको, हेल्प क्या चाहिए ये तो बताओ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर क्या है भाई? थर्टीन का आंसर बच्चे गलती कर रहे हैं, सी आंसर दे रहे हैं, बदमाशों गलत जवाब दे रहे हो, क्योंकि आप वही प्रोटीन देख रहे हैं जो कि इसमें एडेड होते हैं। आपने आठ हिस्टोन प्रोटीन देखा, आपने गलत आंसर नहीं दिया। लेकिन बेटा हिस्टोन ऑक्टामर के अंदर आप देखते हो एक प्लगिंग प्रोटीन होता है H one is called a nine protein, वो भी तो रोकता है। तो ये करेक्ट आंसर नहीं है, करेक्ट आंसर इज बी। तो करेक्ट आंसर क्या है बेटा आपका? बी, क्योंकि वहां पे एच वन एक प्लगिंग प्रोटीन की तरह काम करता है। क्लियर? सी बेटा, जय जी सी आंसर नहीं है बेटा। बदमाश हो, सारों ने सी आंसर किया है, पता है मेरे को क्यों किया है?
क्योंकि वो ऐसा सोचते हैं, वो ऐसा सोचते हैं कि सर ये उसके बाद में ऐसे ऐसे और ऐसे, ये चार आगे और इस सर चार पीछे होंगे। बिल्कुल सही कहा आपने बेटा, ये चार आगे और इनके पीछे चार होंगे, लेकिन ध्यान रखना एक और भी होता है जो इनको होल्ड करके रखता है। तो चार आगे चार पीछे इनके होल्ड करके, तो क्या हो गया नौ। Plugging protein. I am so confuse. बिल्कुल, किस लिए बेटा कंफ्यूज हैं आप? आ, तनुजा शर्मा जी कंफ्यूज क्यों है बेटा? याद आ गया? करेक्ट। तो करेक्ट आंसर क्या है भाई हमारा? नाइन। तो ध्यान रखना हिस्टोन प्रोटीन में नाइन एंजाइम्स होते हैं बदमाशों, ठीक है। चलो अब इसका आंसर करो। अच्छा यहां पे देखो मैंने बता रखा, ये एच वन प्रोटीन, यही यही भूल गए थे आप, आप यही भूल गए थे। क्या हुआ? ये ये करते हैं ऐसे, थोड़ा बाकी तो सेट कर लेंगे। ये देखिए बेटा एच वन प्रोटीन, क्लियर है। चलो अब इसका आंसर करो, देखते हैं फोर्टीन का आंसर पहले कौन करता है। टाइम स्टार्ट्स ऑन वन। सर क्या ये यूपी वालों के लिए भी है? मानसी राव बिल्कुल यूपी वालों के लिए है बेटा, बिल्कुल यूपी वाले बच्चों के लिए है ये। आप यूपी सीटी के एग्जाम का रिजल्ट चलिए मैं बताता हूं आपको। आप देखो थोड़ी सी बात कर लेते हैं, क्वेश्चन पढ़ लो तब तक कि बच्चे सोचते रहे फिर आंसर भी करते रहे, है ना, दोनों बातें होती रहेगी, टाइम वेस्ट नहीं होगा अपना। An example of extensively polyploidy organism, यानी व्यापक रूप से बहुत सारी पॉलीप्लॉइडी लेवल देखने को मिलती है, ऐसा जीव कौन है? ऐसा जीव कौन है? ये आंसर तो आना चाहिए भाई, बहुत इजी क्वेश्चन है। संगीता प्रजापति जी बेटा काउंसलिंग के रिगार्डिंग उसी वीडियो में बात करेंगे, या फिर आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए, वहां बात करेंगे। अंतिमा कुमारी जी गुड इवनिंग बेटा, good evening good evening good evening. इसका आंसर करिए बेटा, व्यापक रूप से पॉलीप्लॉइडी का क्या है? तो ऑप्शन देख लीजिए, जीनोपस, लैवियस, होमोसेपियंस, ड्रोसोफिला या एक्वस। एक्वस मतलब घोड़ा। जल्दी से आंसर करिए कि इनका आंसर क्या होगा, जल्दी से, क्विक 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 क्विक। आंसर वैसे गलत आ रहे हैं, मैं बता, बता दूं बेटा, आंसर काफी सारे बच्चों के गलत हैं। अब मैं लेके चल लेता हूं आपको कहां पर, हम बात कर लेते हैं थोड़ा यहां पे। आप देखो बेटा यूपी सीटी के अंदर अभी एग्जाम हुआ था 2023 के अंदर, 2023 में एग्जाम हुआ था बेटा यूपी सीटी का, और उसके लिए मैंने सिर्फ और सिर्फ पढ़ाया था 27 डेज।
महा मैराथन क्लासेस वगैरह ली थी बेटा, उसके अंदर सिर्फ 27 दिन मैंने पढ़ाया और हूबहू कितने सवाल आके गिरे, 59। ओनली 27 डेज मैंने पढ़ाया बेटा, एंड 27 डेज में ये आके गिरे हम। तो यूपीसीटी के बेटा डेफिनेटली बहुत अच्छी अप्रोच के साथ हम पढ़ाते हैं। आप जय अकेडमी ऐप को इंस्टॉल कीजिएगा, आपको वहां पे बहुत सारी चीजें देखने को मिलेगी बेटा। क्लियर है? बहुत सारी चीजें आपकी खुद के यूपी बैच के लिए सेपरेटली आपका बैच है सफलता नाम से, आप सफलता बैच को ज्वाइन कीजिए और अपने यूपी के अंदर एक सीट को फिक्स कर लीजिए, क्योंकि मैं हमेशा मानता हूं आपको बाकी 100 लोगों से कंपटीशन नहीं है, आपका कंपटीशन खुद से है, अपने आप से है। हर रोज अपना बेस्ट वर्जन निकालने की कोशिश करो। अगर आपका कुछ नहीं आता ना, आपके 0 मार्क्स भी आता तो कल को आपको 1 नंबर आएगा, और आज से 100 दिनों बाद में आपके 100 नंबर आएंगे, 200 दिनों बाद में 200 नंबर आएंगे, और 200 दिनों बाद में आपका एग्जाम होगा, आप आराम से सेलेक्ट हो जाओगे, क्योंकि पूरा पेपर ही आपका कितने का है, 200 मार्क्स का। तो हर रोज अपने आप को इवॉल्व करो बेटा। ध्यान रखना, एक दिन में कुछ नहीं बदलता, लेकिन हाँ अगर आप कुछ दिन मेहनत करते हो तो एक दिन जरूर बदल जाएगा। बाकी आप अगर देख सकते हो बेटा यूके AIIMS के अंदर कितने एग्जाम में क्वेश्चन है, एमएससीटी के अंदर बहुत अल्टीमेट रिजल्ट दिया बेटा हम लोगों ने, ठीक है। बहुत सारे अलग अलग एग्जाम्स में आ रखे हैं बेटा, एंड बहुत सारे बच्चों के रिव्यूज हैं, आप चेक कर सकते हो यहाँ पे जिन बच्चों ने एग्जाम में दिए हैं। और ये ऐप का लिंक आपको मिल जाएगा, डेफिनेटली आप इसको ज्वाइन करिए, प्ले स्टोर पर जाके ऐप आपको इसको डाउनलोड करिए। एंड डेफिनेटली एक बार मेरी सारी बच्चों से रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने भी जय अकेडमी ऐप को इंस्टॉल किया है, ठीक है, वो एक बार कंटेंट को देख के आओ। फ्री क्लासेस भी अवेलेबल हैं, डेमो टेस्ट भी अवेलेबल है, सारी चीज़ें मैंने कर रखी है बेटा आप लोगों के लिए। वहाँ पे आप जाओ वहाँ पे और वहाँ जाके आपको लगता है कि नहीं हाँ चीज़ें अच्छी आ रही है, मैं ये नहीं कह रहा आप खरीदिए उसको, आपका कोर्स परचेस करिए, बिल्कुल नहीं, लेकिन आपको लगता है कि हाँ जेनुअनली सर एफर्ट्स कर रहे हैं, तो एक छोटा सा आप काम करिएगा, आप ऐप को रिव्यू और रेट जरूर करिएगा, जो भी आपको अच्छा लग रहा है आप वो रेट और वो रिव्यू जरूर करिएगा बेटा, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं हम वापस से हमारे क्वेश्चंस पे। तो किधर को गए भाई हमारे क्वेश्चंस, ये रहा। अब हमारे क्वेश्चन में अगर मैं बात करूं तो क्या था आंसर, क्लियर? आ, बी आंसर आ रहे हैं बच्चों के, पर बदमाशों एक का भी आंसर सही नहीं है, आरती यदुवंशी को छोड़ के। करेक्ट आंसर is जीनोफस। बेटा ये एक इंसेक्ट होता है, ठीक है, एक बहुत खतरनाक बढ़िया बीमारी होती है, इसको बोलते हैं हम क्या, प्लेग, मक्खी, बड़ी सी मक्खी होती है ना। सर जी आप कहां से हो, मैं आपसे मिलना, मिलना है आपसे। बेटा मुझसे आप तब मिल पाओगे जब आप अपने कॉलेज में सेलेक्ट हो जाओगे, तो फिर डेफिनेटली हम मीटअप रखेंगे। क्लियर है? चलिए अब आते हैं हमारे अगले सवाल पर। हाइब्रिड विग्योर is refer to, यानी हाइब्रिड ताकत, ये ताकत बेटा विग्योर है, तो हाइब्रिड विग्योर को क्या कहा जाता है भाई? हाइब्रिड का मतलब क्या होता है? हाइब्रिड विग्योर यानी कि दो लोगों से मिलने के बाद में जो तीसरा इंसान बनता है वो मोर पावरफुल होता है। मान लो एक की मम्मी डॉक्टर और एक के पापा क्या है, आईआईटीएन। मम्मी डॉक्टर, पापा आईआईटीएन, और बेटा इन दोनों के गुण लक्षण लेके निकल जाए, या बिटिया इन दोनों के लक्षण लेके निकल जाए, तो बिटिया क्या निकली, बेटा क्या निकला, हाइब्रिड विग्योर। तो वो मां और बाप, मम्मा और पापा दोनों से क्या निकला, जबरदस्त एडवांस होके निकला। तो इसका मतलब क्या होगा बेटा, यहां पे आंसर कर दो अब जल्दी से फटाफट।
15 का आंसर आप कर दो अब। सर नर्सिंग एप्टीट्यूड और इंग्लिश भी आप ही पढ़ाएंगे? बिल्कुल बेटा विजय लक्ष्मी जी, आपके एग्जाम में जो जो क्वेश्चंस आते हैं सब कुछ पढ़ाया जाएगा। मैं ये कभी नहीं कहूंगा कि आपको सिर्फ मेन सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा बाकी काम आपका। मैं सिर्फ पढ़ाऊंगा, टेस्ट आप दे दो, जहां से जो मन करे खरीद लो, बिल्कुल नहीं। आपका अगर हाथ थामा है तो बेटा हर चीज कराऊंगा मैं, नर्सिंग एप्टीट्यूड, इंग्लिश, जीके, हर चीज होगी बेटा आपकी। Thank you Sakshi Patel ji, thank you. अच्छा मैं अच्छा तो पढ़ाता हूं, बट आप अच्छे से पढ़ रहे हो कि नहीं पढ़ रहे हो ये बात बता दो मेरे को क्वेश्चंस के आंसर करके फटाफट से, क्योंकि बेटा हर टीचर अच्छा पढ़ाता है, मैं ये नहीं कहता कि कोई टीचर खराब पढ़ाता है, हर टीचर अपना बेस्ट देता है बेटा, सबका वे ऑफ जो रिप्रेजेंटेशन है वो अलग होता है, लेकिन हाँ आप कितने अच्छे से पढ़ते हो वो मुझे ये बताएगा कि आप कितना अच्छा रिजल्ट देते हो बेटा। BIOLOGY वाला, क्या बात है, नाम बड़ा प्यारा है आपका। 15 का आंसर बी है। आ, आ, सोनम जी का आंसर सही है भाई, सोनम जी का आंसर सही है। सुपीरियर होगा, क्या होगा? सुपीरियर होगा, सुपीरियर होगा। मैंने बताया ना अभी दोनों से एडवांस निकल के आ गया तो सुपीरियर होगा ये। क्लियर? आगे चलो, घड़ी को बीच में लेके आते हैं। हाइब्रिड रिग्योर, ये तो हमने कर लिया ना भाई, अरे नहीं नहीं किया। Hybrid vigour result of, hybrid vigour किसका रिजल्ट है, मतलब क्या होता है ऐसा कि हाइब्रिड विग्योर हो जाता है? नर्सिंग स्टूडेंट आप यूपी से हैं, डेफिनेटली बेटा आप यूपी से, आपको सफलता बैच ज्वाइन करना चाहिए, बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं उसमें, आपको डेफिनेटली बेटा ज्वाइन करना चाहिए। जल्दी से आंसर, <clears throat> Jaya जी का आंसर आ गया है, पिंकी कुशवाहा जी आंसर, क्या बात है, बहुत सारे बच्चे रिप्लाईज कर रहे हैं, आंसर आ रहे हैं, बट अपन यार मजा नहीं आ रहा क्योंकि आप में से आधे बच्चों से ज्यादा बच्चे ऐसे हैं जो फॉर्मेट में आंसर नहीं कर रहे हैं, यानी कि वो बच्चे कैसे आंसर नहीं कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर लिखो बेटा अपना पहले तो, और फिर कुछ नंबर छोड़ के या फिर कुछ नहीं भी छोड़ो फिर अपन आंसर लिख दो। जैसे 16 का सर बी, 14 का सर डी, 14 का सर सी, या कुछ बच्चे ऐसे लिख रहे हैं तो ऐसे लिख दो, जैसे आपको अच्छा लगता है आप लिखो, लेकिन इस तरीके से लिखो बेटा। पहले आपने दिया, मैंने मैंने कॉन्ग्रेचुलेशन टू you बेटा कि आपने पहला करेक्ट आंसर दिया है, बहुत बढ़िया। हाइब्रिड विग्योर का मतलब क्या हो गया? हाइब्रिड विग्योर का मतलब क्या हो गया? तो बेटा मैं बताता हूं, हाइब्रिड विग्योर का मतलब बच्चे गलती कर रहे हैं। आकाश यदुवंशी जी हेलो बेटा, हेलो। देखो हाइब्रिड विग्योर का मतलब नहीं समझे बेटा आप, हाइब्रिड विग्योर का आप मतलब नहीं समझे। हाइब्रिड मैं आपको एक चीज समझाता हूं बेटा, ये है मम्मी जी, ये कौन है? मम्मी जी। ये कौन है? पापा जी। अब मम्मी जी है हमारी डॉक्टर, मम्मी जी हमारी डॉक्टर, पापा जी हमारे इंजीनियर, आईआईटी करके बैठे हैं, मम्मी जी हमारी एमबीबीएस करके बैठी है। बच्चा आया इनका, इनका बच्चा आया बेटा। अब हमको पता है कि मम्मी पापा जब दोनों पढ़े लिखे हैं तो बच्चा भी क्या होगा, पढ़ा लिखा होगा, गांव का गवार तो होगा नहीं, पक्की बात है, ओके सर। तो यानी बच्चा पढ़ा लिखा होगा तो बच्चा या तो इंजीनियर की तरफ जाएगा, डॉक्टर की तरफ जाएगा, तो चलो ठीक है। अब बच्चे ने क्या किया, बच्चे ने ये पहले एमबीबीएस में एडमिशन ले लिया, नीट का एग्जाम निकाला और एमबीबीएस में एडमिशन ले लिया।
चलो ठीक है, अभी तक तो बच्चा कहां आया, अभी तक बच्चा कहां आया? अब बच्चे ने बेटा एमबीबीएस में एडमिशन लिया ना, तो आपको पता है बच्चे के ट्वेल्थ में थी मैथ्स, तो मतलब पापा के लक्षण आ रहे हैं। पर बच्चे ने एग्जाम निकाला बायो वाला, मतलब मम्मी के लक्षण भी आ रहे हैं। मतलब बच्चे में पापा और मम्मी के दोनों लक्षण है। इसका मतलब बच्चा है क्या? बच्चा है हाइब्रिड, बच्चा है हाइब्रिड। कुछ लोगों को हैग्रिड की याद आ गई है, है ना? अरे भाई इधर आ जाओ जल्दी से। अब कुछ लोग बोलेंगे हैग्रिड कौन है सर? अरे बेटा हैग्रिड हैरी पॉटर में कैरेक्टर है, उसका नाम है। अब हाइब्रिड है ये, लेकिन ये बच्चा यहां रुका नहीं। ये बच्चा आप लोगों की तरह मेहनती था, ये बच्चा यहां रुका नहीं। इस बच्चे ने क्या किया, एमबीबीएस पूरी की अपनी, एमएस पूरी की, उसके बाद में इस बच्चे ने यूपीएससी निकाला और बच्चा बन गया आईएएस। इसका मतलब ये हाइब्रिड तो यहां था, अब क्या बन गया, ये हाइब्रिड का भी बाप बन गया। इसको बोलते हैं बेटा हम क्या, ओवर हाइब्रिड। क्या बोलते हैं, ओवर हाइब्रिड। तो हुआ क्या, ये ये डोमिनेंस तो शो कर गया था बेटा यहीं कि ये डोमिनेंट है, लेकिन ये ओवर डोमिनेंस हो गया। क्या हो गया, ओवर डोमिनेंस हो गया। तो it's called hybrid विग्योर का मतलब क्या होता है बेटा, ये ओवर डोमिनेंस। तो ध्यान रखना ये हाइब्रिड है और ये ये हाइब्रिड है और ये हाइब्रिड विग्योर है, ये हाइब्रिड, ये हाइब्रिड विग्योर। हाइब्रिड ऑलवेज जो है बेटा अपने पेरेंट्स से क्या होगा, बेस्ट होगा, लेकिन हाइब्रिड विग्योर क्या होगा बेटा, हाइब्रिड से भी बेस्ट होगा। बात समझ में आ गई, क्लियर है पक्का पक्का? अब I think आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है। तो ओवर डोमिनेंस समझ में आ चुका आपको, मजा आ गया। चलें आगे आ जाओ, इस क्वेश्चन का आंसर करो। Application of non ionizing ultraviolet radiation cause, यानी गैर आयनाइजिंग पराबैंगनी विकिरण का अनुप्रयोग से क्या होता है भाई? भाई इससे होगा क्या, यानी गैर आयनाइजिंग पराबैंगनी किरणें अगर मैंने गिराई आप पर तो क्या होगा, तो क्या होगा? जैसे एक्सरे होती है तो आयनाइजिंग गिरेगी या नहीं गिरेगी? तो एक्सरे में भी सेम चीज होती है, एक्सरे का ही बात हो रही है बेटा, तो क्या होगा ये बताओ मेरे को। तो यहां पे आपको डीएनए में म्यूटेशन देखने को मिलेगा, उत्परिवर्तन देखने को मिलेगा। तो किस बेसिस पे परिवर्तन होता है, कहीं तो कुछ होगा। तो ध्यान रखना यहां पे डाइमर बन जाता है। क्या बन जाता है, डाइमर। क्यों? क्योंकि यहां पे जो पायरिमिडीन है वहां पे फ्री रेडिकल फॉर्म हो जाएगा। क्या हो जाएगा, फ्री रेडिकल फॉर्म हो जाएगा। और जब जब ये फ्री रेडिकल बनेगा तब तक दो फ्री रेडिकल आपस में मिलेंगे और क्या बन जाएगा, डाइमर बन जाएगा। क्लियर? प्रतीक्षा यादव जी हिंदी मीडियम में, आपके सर भी हिंदी मीडियम से पढ़ा, मैं भी हिंदी मीडियम वालों के साथ हूं। क्लियर है बच्चा पार्टी? Correct correct correct. अब आगे चलते हैं। नहीं, correct option is A. Correct option क्या है बेटा, A is a correct option.
आगे चलो सवाल पे। During translation of protein the amino acetyl RNA arrive at, यानी प्रोटीन के अनुवादन के दौरान अमीनो एसिड टी आरएनए कहां पहुंचता है भाई? अमीनो एसिड टी आरएनए कहां पहुंचता है ये बता दो जल्दी से फटाफट से। नेहा शर्मा करेक्ट करेक्ट। साकेत जी क्या बात है, साकेत जी, सोनम जी, विजय लक्ष्मी जी, बेटा आपने आंसर तो एकदम करेक्ट दिए हैं, बट आपने बेटा आंसर फॉर्मेट में नहीं दिए हैं। खुशबू कुमारी बायो वाला बहुत बढ़िया बेटा। वंदना जी, साक्षी पटेल करेक्ट बेटा, बहुत बढ़िया। आरती जी बेटा आपने भी फॉर्मेट में नहीं दिए बेटा। प्रतीक्षा जी क्या कह रहे हो बेटा? हाँ काना मैं भी पढ़ती हूं, आप सारे बच्चे पढ़ते हो, पढ़ना चाहिए बेटा। जिंदगी में अगर कुछ हासिल करना है, कुछ पाना है ना, ये कलम की ताकत ऐसी है बेटा जो अगर किसी ने एक बार पकड़ ली इसको तो उसकी आने वाली सातों पीढ़ियों को अंधेरे में नहीं गुजरना पड़ता है। ये कलम की लॉ में बहुत ताकत होती है। क्लियर है? आ जाएं चलो। तो क्वेश्चन नंबर एट में क्या बोला गया बेटा कि ड्यूरिंग ट्रांसलेशन जो अमीनो एसिटाइल टी आरएनए है वो कहां जाके जुड़ता है? तो ध्यान रखना बेटा वो राइबोसोमल की ए साइट पे आके जुड़ेगा। किधर को? ए साइड को। क्या बात है, बहुत बढ़िया। पिंकी कुशवाहा जी का करेक्ट आंसर है, पिंकी कुशवाहा जी का करेक्ट आंसर है। ध्यान रखना बेटा ए साइट पे आके जुड़ता है। पिंकी जी एकदम सही आंसर है बेटा आपका। नेहा शर्मा सही आंसर है, बहुत बढ़िया। वंदु बेटा तुक्का लगा रहे हो आप, करेक्ट ऑप्शन is a. देसी बॉय भी आ चुके हैं ना, देसी बॉय क्या बात है बेटा, welcome है। एक बार फटाफट से सारे बच्चे जाके मुझे ये बताओगे कितने लाइक्स हो गए हैं, क्योंकि हम हाफ सेंचुरी मार के जाएंगे आज। जल्दी आ जाओ फटाफट से, आगे चलें। Question number 19, which of the following is a consensus sequence, यानी कि बेटा सर्वसम्मत अनुक्रम है। सर्वसम्मत मतलब जो हर जगह पाया जाता है, जो हर जगह पाया जाता है। अभय प्रताप जी बिल्कुल बेटा। अच्छा मेरा नाम भी प्रतीक्षा है, ओके ओके, तो दो दो प्रतीक्षा है, कितना इंतजार करवाओगे भाई? दो, एक प्रतीक्षा से कम नहीं हो रहा था कि दो दो प्रतीक्षा आ गई है, हैं? कोई दिक्कत नहीं बेटा, कोई दिक्कत नहीं। अभी बताइए जल्दी से, आ जाओ, इसका आंसर करो। Which of the following is a consensus sequence, यानी कि एक ऐसा सीक्वेंस जो हर जगह देखने को मिलता है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है इसका? 54 लाइक्स, तो अब सेंचुरी पे चलें। 54 लाइक्स मतलब सेंचुरी पे चला जाए। अब जंप करते हैं भाई, मेरे हिसाब से 80 लाइक्स हो जाने का टारगेट है भाई, कर लेंगे 80 लाइक्स। ज्योतिका राय जी भी आ चुकी है, क्या बात है। हेलो बेटा, हेलो हेलो, ओके 54 हो चुके हैं, 80 लाइक्स पहुंचा लेंगे अपन। मेरे को विश्वास है मेरे बच्चों पे, खुद पे तो नहीं है बट आप पर है। Answer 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 answer. Shahir Khan 29, कुछ लोग 54 बोल रहे हैं, आप 29 बोल रहे हो, ऑप्शन तो नहीं है ना? एक बार रिफ्रेश करो, आई थिंक 29 है ना, तो झटका लग जाएगा मेरे को कि हाफ सेंचुरी नहीं मारी हमने अभी तक।
जल्दी जल्दी जल्दी। आ, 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 आ। भाई अभी भी कुछ बच्चे ऐसे हैं। आ, सानवू सिंह बेटा पहली बार आए हैं, welcome है आपका। एंड आपने आते ही आंसर का, क्वेश्चन का आंसर एकदम सही दिया है। विजय लक्ष्मी जी क्या बात है, बहुत बढ़िया बेटा, करेक्ट आंसर। प्रतीक्षा यादव जी एक सेंटेंस बार बार लिख रहे हो, मेरे को समझ में नहीं आ रहा मैं कि ये मेरे लिए है किसी और के लिए है। आरती बेटा करेक्ट आंसर है आपका, बहुत बढ़िया। इस बार आपने पैटर्न में भी आंसर दिया है, बहुत बढ़िया बेटा। पिंकी कुशवाहा जी इस बार थोड़ा सा आउट ऑफ लाइन चले गए हैं, सी आंसर नहीं है बेटा। बंधु बेटा तो तुक्का लगा रहे हैं आपने, हैं। काना मोहर डी आंसर करेक्ट है बेटा, बस फॉर्मेट में दीजिए बेटा आंसर। ध्यान रखना अगर मैं बात करूं सर सम्मा सीक्वेंस को लेके तो प्रमोटर सीक्वेंस अलग अलग जगह आ सकता है, ध्यान रखना एनहेंसर अलग अलग जगह आ सकता है, टर्मिनेटर बेटा अलग अलग आ सकता है क्या, तो यानी कि all of these are a correct answer. Jai ji good night बेटा, ओके बेटा आप सोने जा रहे हैं, आप जा सकते हैं बेटा। चलिए करेक्ट आंसर is D. आप चलें आगे, question number twenty, which of the following is a start codon. भाई ओहो, स्टार्ट कोडोन कौन है ये तो बता सकते हैं ना अपन। स्टार्ट कोडोन कौन है टू प्रोटीन ट्रांसलेशन, जो प्रोटीन के अनुवादन को प्रारंभ करता है। ये तो बहुत आसान है भाई, ये बच्चे बच्चे को पता है। पता है आपको, आज भी दूर दराज के गांव में जब भी कोई बच्चा पैदा होता है सबसे पहले यही बोलता है, क्या बोलता है भाई? ए यू जी। क्या बोलता है? ए यू जी। क्यों? क्योंकि ये ए यू जी क्या करता है? ये ए यू जी मिथ्योनिन को कोड करता है। क्या करता है? मिथ्योनिन को कोड करता है। क्लियर? अब याद नहीं चाहिए बात कि आज भी दूर दराज के गांव में जब कोई बच्चा पैदा होता है तो क्या करता है? ए यू जी करता है। ए यू जी, अरे ए यू जी अगस्त वाला महीना चल रहा है ना, जगदीश परियार जी भी आ चुके हैं, मोनू कुमावत जी क्या बात है, बहुत बढ़िया, करेक्ट आंसर बेटा आप सभी का। ये एग्जाम में बहुत प्यारा क्वेश्चन है, कई बार आया हुआ, बहुत बेसिक सवाल है बेटा। लोकेश चौधरी जी करेक्ट आंसर बेटा आपका, मोनू कुमावत जी करेक्ट आंसर, बहुत सारे पुराने बच्चे वापस आ गए हैं, क्या बात है, बहुत बढ़िया। एक बार फटाफट से जाओ ताकि हम आज का टारगेट अस्सी लाइक का टारगेट पूरा कर पाए बेटा। जल्दी से बेटा एक बार लाइक करके आना। साधना जी बिल्कुल करेक्ट है बेटा आपका, बिल्कुल करेक्ट है, आपने सही कहा। सेकंड प्रतीक्षा यानी अभय प्रताप जी आपका भी बेटा करेक्ट आंसर है। चलिए आगे चलें, क्वेश्चन नंबर 21। आज तो मेरे आधे क्वेश्चन होने से पहले आपने हाफ सेंचुरी मार ली, क्या बात है, thank you so much बेटा। चलिए आ जाइए। What is the approximate fraction of genetic variation in the nuclear genome that is expected to have harmful effect of gene, uh, function? यानी परमाणु जीनोम में आनुवांशिक विभिन्नताओं का अनुमानित अंश क्या है जिससे जीन फंक्शन पर यानी जीन के क्रियात्मक चीजों पर हानिकारक प्रभाव पड़ने की उम्मीद होती है। यानी कि परमाणु जीनोम में आनुवांशिक विभिन्नता कितनी आ जाए कि जीन क्या हो जाएगा, डिफेक्टिव हो जाएगा, उसका फंक्शन चेंज हो जाएगा, बदल जाएगी बातें, वो परसेंटेज कितना होना चाहिए। तो ध्यान रखना अगर हमारे जीनोम में एक परसेंट भी परिवर्तन आता है एक परसेंट भी परिवर्तन आता है तो हमारे अंदर विभिन्नताएं या हमारे अंदर जो भिन्नताएं हैं, हमारे अंदर जो बीमारियां हैं वो आ सकती है। यानी the minimum ratio is one percent. ये नहीं कि सर पचास परसेंट डीएनए में चेंज होगा ना मैं संभाल लूंगा, हाँ, एक परसेंट भी चेंज हुआ ना तो आपको खतरनाक बीमारियां हो सकती है बेटा। स्टॉपिंग कोडोन, क्या बात है, U A G, U G A, U A A, शाबाश, बहुत बढ़िया बेटा, आपको याद है। हलवा क्वेश्चन, क्या बात है, हलवा क्वेश्चन, 57 लाइक हो गए, क्या बात है, हम बढ़ सकते हैं आगे। Hello sir, I am ill but join class. Okay बेटा, आप अपने हेल्थ का ध्यान रखिए because वो सबसे पहले कंपलसरी है बेटा। स्वस्थ हैं तो आप आगे बढ़ पाओगे, एक दिन कम होने से कोई इशू नहीं है, दो दिन कम होने से कोई इशू नहीं है, क्योंकि हेल्थ सबसे पहले होनी चाहिए, बेटर हमारे ऑप्शन है, ठीक है। चलिए आ जाइए 22 पे। Which of the following statement is correct according to चार ग्राफ रूल? कौन सा ग्राफ? चार ग्राफ। अब चार कौन कौन से ग्राफ है भाई? अरे चार कोई ग्राफ नहीं है, चार किसी इंसान का नाम है। तो इन्होंने क्या बताया, इनके नियम के अनुसार कौन सा कथन सही है, बताओ जल्दी से। अब मैं थोड़ा हट जाता हूं क्योंकि स्टेटमेंट फॉर्म में है, तब तक अपन पानी पी के आता है, तब तक आप आंसर करो जल्दी से। चले बच्चा पार्टी। जगदीश परियार जी हिंदी में, ओके हिंदी में बताते हैं बेटा। All DNA molecules contain the same proportion of A C T G A, यानी सारे डीएनए में ए सी टी जी का जो मान है वो बराबर होता है, ये बोल रहा है। तो क्या सारे डीएनए में ए सी टी जी का मान बराबर होता है? मुझे नहीं पता, मैं तो भूल गया भाई, अब आप बताओ। हाँ बच्चों के आंसर्स आने लग गए हैं, बट बच्चों में से पिंकी कुशवाहा जी का आंसर सही है अभी तक। कान्हा जी बिल्कुल करता हूं मैं, कल से आपके हिंदी में मिलेंगे डेफिनेटली। मैं आज डांटूंगा बढ़िया से टेक्निकल टीम को कि भाई क्यों ऐसा क्यों हो रहा है, आज तुमने स्ट्रिक्टली बोला था। चलो, all DNA molecule contain the same proportion of ACTG, यानी कि एडिनोसिन, आपका एडिनोसिन, साइटोसिन, थाइमिन, एलिनिन, इन सब के क्या होता है सीक्वेंसेस, ग्वानिन, थाइमिन के जो चीजें हैं, यानी जो डबल बॉन्ड्स हो या इनके नंबर्स हो, उनका प्रपोर्शन का जो संगठन हो वो क्या होता है, सेम होता है हर डीएनए में। सिंगल स्ट्रैंड डीएनए यानी एक रज्जु की डीएनए जो है molecule contain the same number of amount of AU, यानी एक रज्जु की डीएनए में ए और यू का नंबर बराबर होता है, यूरेसिल और एडेनिन।
द्विरज्जु की डीएनए के अंदर अमाउंट जो टी है उतना ही सी का होता है, यानी थायमिन और साइटोसिन का नंबर इक्वल होता है। द्विरज्जु की डीएनए में the amount of G and T वो क्या होता है, सेम होता है, ये बोल रहा है, सेम होता है, ये बोल रहा है। अब सबसे पहले इसका आंसर तो वो कर पाएगा जिसको थोड़ी चीजें पता होगी कि ए तो जुड़ता है टी से, जी तो जुड़ता है सी से, तो इसका मतलब से अगर एक रज्जु की होगा तो क्या ए और टी कभी एक साथ हो पाएंगे? ना ना, ए और जी एक साथ हो पाएंगे। और इनका कोई लेना देना नहीं है कि इनका नंबर आपस में सेम हो, क्योंकि लेना देना तो आमने सामने वाले का है, जितना आमने होगा उतना ही सामने होगा। सर मेरे गले में टॉन्सिल है तो क्या मुझे गर्म पानी पीना चाहिए? बिल्कुल पीना चाहिए, एकदम एकदम जबरदस्त उबलता उबलता नहीं बेटा, नॉर्मल पानी पीना चाहिए, ठीक है, ताकि इंफेक्शन बढ़े नहीं। अब यहां अगर मैं बात करूं तो इसका करेक्ट आंसर क्या है भाई? आ, खुशबू कुमारी का करेक्ट आंसर है बेटा, ध्यान रखना, correct answer is D. Double standard DNA में amount of G and C क्या होता है? सेम। भाई डबल स्टैंडर्ड है तो जितना जी होगा उतना ही तो सी होगा, क्योंकि बीच में से तोड़ दो। यहां क्या बोला, टी और सी, भाई टी और सी का तो कोई लेना देना नहीं ना, क्योंकि एक तरफ रहेंगे ये, कोई लेना ना कोई देना। क्लियर? शाबाश, जगदीश परियार जी ने बहुत सही बात बोली, ए टी और जी सी का जो रेशियो है वो सेम रहता है। मेरा भी सही था, सबसे पहले दिया, क्या बात है वंदना जी, बहुत बहुत बढ़िया, करेक्ट है। आगे चलें। One of the main function of plasma membrane in the enclose of consist of, यानी प्लाज्मा झिल्ली का मुख्य कार्य क्या है? सामग्री को घेरना। किसकी सामग्री को घेरना? खाना बनाने की। कौन सी सामग्री को प्लाज्मा मेम्ब्रेन कोशिका झिल्ली घेरती है भाई? कोशिका झिल्ली किसको कवर करती है? जल्दी से आंसर करो। कोशिका झिल्ली किसको कवर करती है, किसके सामान को घेरती है? तो कोशिका झिल्ली किसका हिस्सा है? कोशिका झिल्ली किसका हिस्सा है बताओ? कोशिका झिल्ली किसका हिस्सा है? किसी ऑर्गेनिज्म का, हड्डी का, टिश्यू का, ना सेल का। तो सेल को कवर करती है, क्योंकि टिश्यू तो सेल से मिलके बनता है ना, तो father of cell is tissue. Clear? भाई जो बड़ा होगा वही तो फादर होगा। क्लियर है? चलो आगे चलते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या है भाई? सर चारों गोले मार दी, चारों करेक्ट है क्या? नहीं बेटा, cell is a correct answer. Clear है बच्चा पार्टी? अब आ जाओ, हलवा हलवा सवालों में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे बेटा, फटाफट आगे बढ़ेंगे। चलो करेक्ट करेक्ट, बहुत बढ़िया, BIOLOGY वाला क्या बात है, आपने पहले ही सवाल का गलत आंसर दे दिया बेटा। Cell is a correct answer बेटा। Sakshi Patel correct answer, Jagdish ji correct answer, Vijay ji correct answer, Kanha Mohar ji आपने सी आंसर दिया बट किसका दिया we don't know. Vandana ji correct answer, भाई Pinki Kushwaha ji correct answer, Aditya Yaduvanshi, Aarti Yaduvanshi बेटा आपने फॉर्मेट में नहीं दिया, मजा नहीं आया बेटा। सानू सिंह जी बेटा आप पहले क्वेश्चन नंबर लिखिए फिर आंसर डालिए बेटा, है ना, आप पहली बार आए इसलिए मैंने आपको बताया बेटा। जो बच्चे पहली बार आए फटाफट से क्या कर दो, लाइक कर दो वीडियो को, एंड फिर हम आगे चलते हैं। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिए। Which of the following is allowed to contact with the plasma membrane? नहीं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की संदर्भ में निम्नलिखित में से किसकी अनुमति है? तो बताओ भाई किसकी अनुमति है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के संदर्भ में? प्लाज्मा मेम्ब्रेन का क्या कर सकती है? बताओ प्लाज्मा मेम्ब्रेन का कर सकती है? तो का कर सकती है भाई प्लाज्मा मेम्ब्रेन? तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के रेस्पेक्ट में क्या बात बोली गई? Inversion, transportation, transversion and transformation. तो आ, सोना सिंह जी गुड इवनिंग बेटा, good evening, good evening. Reshu ji क्या बात है, बहुत बढ़िया, नए नए बच्चे आ रहे हैं, डेफिनेटली बहुत अच्छा लगता है बेटा आप लोग जब आते हो, आप लोग पढ़ते हो, आप लोग मतलब जान लगाते हो अपनी एफर्ट्स में। एंड डेफिनेटली ये आप लोगों का पढ़ना, आप लोगों का मोटिवेशन, आप लोगों का जान लगाना ही मुझे इंकरेज करता है कि मैं आप लोगों के लिए और बेहतरीन करूं बेटा। रेशु जी बिल्कुल डेली होती है क्लास, आठ बजे होती है बेटा, डेफिनेटली आप आके ज्वाइन कर सकते हैं क्लासेस को। एंड डेफिनेटली आप जय अकेडमी ऐप को भी डाउनलोड करके वहाँ विजिट कर सकते हैं, वहाँ पे भी क्वालिटी कंटेंट आपको मिलता है बेटा। बहुत सारी चीज़ें फ्री ऑफ द कॉस्ट दी गई हैं, तो फ्री मटेरियल्स में जाके आप टेस्ट हैं, डीपीपीज हैं, वो बहुत सारी चीज़ें आप देख सकते हो टॉपिक वाइज। क्लियर है बच्चा पार्टी? क्या बात है, आंसर्स आ रहे हैं। 24 का बी आंसर देखते हैं, 24 का बी है आंसर है क्या? तो बिल्कुल भाई प्लाज्मा मेम्ब्रेन कोशिका झिल्ली का काम क्या है? आना और जाना या फिर लेके जाना, आना और जाना या फिर लेके जाना। तो इसका मतलब ट्रांसपोर्टेशन, इसका मतलब ट्रांसपोर्टेशन, तो ट्रांसपोर्टेशन है, इसका मतलब आंसर क्या है भाई ट्वेंटी फोर का? तो ट्वेंटी फोर का आंसर क्या है सर? ट्वेंटी फोर का आंसर टी से शुरू हो रहा है, ट्रांसपोर्टेशन, यानी ट्वेंटी फोर का करेक्ट आंसर है हमारा ट्रांसपोर्टेशन। क्लियर? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ऑप्शन बी, क्या बात है अब्दुल जी, क्या बात है, बहुत बढ़िया बेटा, मोस्ट वेलकम है बेटा जितने भी सारे नए बच्चे आ रहे हैं उनका। Which type of molecules are involved in responding to external signal received by the cell? यानी कि ऐसा कौन सा ऑर्गन है, यही पूछा गया ना, मॉलिक्यूल जो है वो इन्वॉल्व होता है कि बाहर से सिग्नल आया मैंने पकड़ लिया, तो कौन सा मॉलिक्यूल हूं मैं जो सिग्नल को क्या कर रहा है, इनटेक कर रहा है, सिग्नल को पकड़ रहा है। बताओ कोशिका को प्राप्त बाहरी संकेतों पर प्रतिक्रिया देने पर में किस प्रकार के अणु शामिल होते हैं? यानी कोशिका बाहरी अणु को पकड़ा, उनको रिस्पॉन्ड किया, ये कौन से अणु होते हैं? जल्दी से बताइए अब्दुल जी, फटाफट से बेटा, और ऑप्शन के साथ बताइए। जैसे BIOLOGY वाला ने आंसर किया बहुत बढ़िया, साक्षी पटेल जी ने आंसर किया बहुत बढ़िया, सोना सिंह जी ने आंसर बिना ऑप्शन के कर दिया भाई। क्वेश्चन डालिए बेटा, क्वेश्चन क्या है? जैसे ट्वेंटी फोर है ना, तो ट्वेंटी फोर है तो पहले ट्वेंटी फोर लिखोगे, और ट्वेंटी फाइव है तो ट्वेंटी फाइव लिखोगे। ऐसे बदमाशों को लगा कि सर आंसर कर देंगे ट्वेंटी फाइव का, है ना, चालाक हूं मैं भी। ट्वेंटी फाइव का एक तो वंदु बेटा तुक्का लगा के आती है, ट्वेंटी फाइव और डी ऑप्शन, बट तुक्का सही हो गया बेटा। नेहा शर्मा है सही आंसर बेटा, खुशबू कुमारी सही आंसर है, Jagdish Pariyar ji trick came and go, क्या बात है, ट्रिक केम एंड गो।
सोनम जी क्या बात है, ये आंसर तो एकदम हलवा आंसर था, गलत होने का सवाल ही नहीं है। क्या बोलते हैं उसको? रिसेप्टर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रिसेप्टर्स। यानी की बेटा रिसेप्टर्स क्या होते हैं? जो आवेगों को ग्रहण करते हैं, यानी संवेदांग। 26 क्वेश्चन नंबर 26 क्या बेटा था? Specific molecule that bind to receptors are, receptor पर जुड़ने वाले, संवेदांगों पर जुड़ने वाले विशिष्ट अणु कौन से होते हैं? ये विशिष्ट अणु कौन? जो आके जुड़ रहा था। रिसेप्टर कहां थे? प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे, कोशिका झिल्ली पे। अब आके कौन जुड़ेगा भाई? जो बोलेगा आवेग ले लो तुम, आवेग ले लो तुम। जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या है। 26 का करेक्ट आंसर क्या है, जल्दी से बताइए बेटा। बिल्कुल ऋषु जी रिसेप्टर होते हैं, बिल्कुल सही कहा आपने। विजय लक्ष्मी जी डी आंसर, क्या बात है। 26 का आंसर करो आप जल्दी से, 26 का करेक्ट आंसर करिए जल्दी से, क्या होगा? अगर ये आंसर दे दिया, तुक्का नहीं लगा, मैं हर बार आ, मैं हर बार नहीं लगाती। ओके ओके, फिर से आप रोने लग गए। देखो आपको पता है ना सर को रोना बिल्कुल नहीं पसंद है। लोकेंद्र चौ, लोकेश चौधरी जी बिल्कुल सही आंसर, क्या बात है। ज्योति जी बिल्कुल सही आंसर। सोना सिंह जी बिल्कुल। कितना टाइम से कॉल आ, कितने टाइम से कॉल होता है सर? मैं समझ नहीं पाया। ऋषु कुमारी जी क्या कह रहे हो आप? अच्छा क्लास होता है शायद आप पूछ रहे हो। आ, बेटा क्लास आपकी आठ बजे से होती है, क्लास आपकी आठ बजे से होती है बेटा। आंसर 26 का एक, क्या बात है भाई, किसने किया ये आंसर? आरती यदुवंशी जी बहुत बढ़िया बेटा, बहुत अच्छा लगा मेरे को। आरती यदुवंशी जी का करेक्ट आंसर है। नेटवर्क इशू है बहुत, ओके बेटा, ओके विजय लक्ष्मी बेटा, okay Vijay Lakshmi ji correct answer. पहले गलत फिर सही है क्या? नहीं नहीं, पहले ही सही दिया है, क्या बात है। काना मोहर बिल्कुल करेक्ट आंसर बेटा। लिगेंड जो होते हैं ना बेटा, जो आप केमिस्ट्री में पढ़ते हो, कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में, वो लिगेंड ही बिहेव करते हैं एज अ रिसेप्टर को एक्साइटेड एक्साइटमेंट करने में। तो यानी लिगेंड जो है वो आपके प्रोस्थेटिक ग्रुप में आते हैं, तो वो क्या करते हैं, यहाँ ऐड हो जाते हैं। क्लियर? बहुत बढ़िया, आगे चलें। Question number 27, energy transduction is a is the underlying process of which of the following, यानी ऊर्जा परागमन यानी एनर्जी का बाहर जाना निम्नलिखित में से किसमें अंतर्निहित प्रक्रिया है? मतलब किसमें ऐसा ऐसा कौन सा प्रोसेस है जिसमें ऊर्जा क्या होती है, लगती है, ऊर्जा लगती है। तो कौन सा ऐसा प्रोसेस है भाई, जल्दी आंसर करो। कौन सा ऐसा प्रोसेस है जहां ऊर्जा लगती है, जल्दी से आंसर करिए भाई। कहां है जहां ऊर्जा के बारे में बात हो रही है भाई? डीएनए के बारे में ऊर्जा के बारे में बात होती है क्या? ना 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 ना, कोई लेना देना नहीं। ट्रांसक्रिप्शन ना, ट्रांसलेशन ना। सर फोटोसिंथेसिस, सर फोटोसिंथेसिस में ग्लूकोज बनता है ना? हाँ। और सर ग्लूकोज में इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है ना? हाँ।
एकदम सही याद है आपको। सर इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में इलेक्ट्रॉन जो है वो sir N A D P H और ऐसे ऐसे बनता है ना, F A D P H. हाँ हाँ, तो सर ये तो एनर्जी होती है ना सर। हाँ बिल्कुल सही बोला। तो सर आंसर फोटोसिंथेसिस होना चाहिए ना, बिल्कुल करेक्ट। तो ध्यान रखना जो आप ऊर्जा पारगमन है उस वो किसमें होगा बेटा आपके फोटोसिंथेसिस के अंदर। करेक्ट है बेटा, कहानी समझ में आई, लिंक कैसे किया हमने? तो photosynthesis is the correct answer. अब आगे चलें, question number 28, the first insight into the chemical nature of plasma membrane date back to, यानी प्लाज्मा झिल्ली की रासायनिक प्रकृति के बारे में सबसे पहले जानकारी किस इंसान ने, सॉरी कब दी गई, डेट पूछा गया आपसे, किसके बारे में बात की गई बेटा आपसे, the first incitement of chemical nature of plasma, plasma झिल्ली के बारे में कि प्लाज्मा झिल्ली का नेचर कैसा होता है, ये जानकारी कब किसने कहां दी। अब्दुल जी क्या पढ़ा रहे हो बेटा? मैं BIOLOGY पढ़ा रहा हूं। क्लियर? हाँ बिल्कुल, N A D P H, F A D P H two, बिल्कुल बेटा। ऋषि कुमार जी डी आंसर किसका कर रहे हो बेटा आप? डी आंसर किसका कर रहे हो? करेक्ट ऑप्शन क्या है इसका? ये तो रट्टाफिकेशन वाले सवाल हैं, ये तो आता है तो आता है वरना नहीं आता। तो ध्यान रखना 1890 के अंदर क्या हुआ था बेटा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन का नेचर डिस्कवर हुआ था। आयुष तिवारी जी वीकेंड्स पे क्लासेस होती है क्योंकि जो टीचर हैं आपके, फैकल्टी जो है आपकी, वो आपके ऑफलाइन और ऑनलाइन बैचेस में इंक्लूडेड हैं, यानी कि आप जय अकेडमी पे जाओगे तो वहां पे आपकी क्लासेस चल रही है, वहां पे उनकी क्लासेस होती है बेटा। हाँ डेफिनेटली वो वहां से फ्री होकर यहाँ पे क्लासेस जरूर लेते हैं। क्लियर? जैसे कल आपकी फिर केमिस्ट्री और फिजिक्स की दोनों की क्लासेस हुई है बेटा। क्लियर है बच्चा पार्टी? आगे चलें। Which material has was which material was used by Overton in his experiment to conduct the lipid nature of plasma membrane? यानी प्लाज्मा झिल्ली की लिपिड प्रकृति का निष्कर्ष निकालने के लिए ओवरटोन ने अपने प्रयोगों में किस सामग्री का यूज किया? कौन सी सामग्री यूज की थी भाई अचार बनाने में? जब अर्नेस्ट ओवरटोन ने दिया था। बहुत बढ़िया, तो आ गए देखो आगे वाला सवाल, अर्नेस्ट ओवरटोन, आगे वाला सवाल आ गया ना। तो अर्नेस्ट ओवरटोन ने कौन सी सामग्री यूज की थी अचार बनाने में? कौन सा अचार? प्लाज्मा मेम्ब्रेन वाला अचार। हाँ RUHS में ओनली ट्वेल्थ आती है बेटा, बिल्कुल। जल्दी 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 जल्दी। सेल आपका कंबाइंड टॉपिक है बेटा, ध्यान रखना, सेल आपका कंबाइंड टॉपिक है, इससे सवाल कहीं पे भी बन जाता है, आप स्पेसिफिक नहीं कर सकते आप। क्लियर सर? टाइम, टाइम आपके सामने बेटा, नौ बज के करीब करीब पच्चीस मिनट हो रहे हैं।
आंसर करो जल्दी से, इसका आंसर क्या है? ओवरटन भाई साहब की सामग्री क्या थी? तो ध्यान रखना, ओवर, ओवरटन भाई साहब ने प्लांट रूट हेयर को यूज किया था। किसको क्या यूज किया था? ट्राइकोम को यूज किया था। किसको यूज किया था? ट्राइकोम को यूज किया था, है ना। बदमाशो, ट्राइकोम क्या होता है? स्टेम हेयर को बोलते हैं ट्राइकोम, रूट हेयर को नहीं बोलते हैं, समझे? ट्राइकोम किसको बोलते हैं? स्टेम हेयर को बोलते हैं, रूट हेयर को नहीं बोलते हैं, गलती मत करके ना। क्लियर? चलिए आगे चलें। The fluid mosaic model was proposed in the year. द्रव्य मोजेक मॉडल जो है या तरल मोजेक जो मॉडल है वो कब प्रस्तावित किया गया था बेटा? टॉपिक सेल है बेटा आपका, सेल, कोशिका। ऋषि कुमार जी, आपको पीडीएफ जो मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी बेटा, पीडीएफ वगैरह आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। तो बताओ फ्लूइड मोजेक जो है वो कब दिया गया था? आंसर, ये तो फिर रटाफिकेशन वाला सवाल याद होना चाहिए, 1972। एग्जाम में कई बार आ रखा है ये चीज, तो 1972 प्लांट रूट हेयर, हाँ बिल्कुल ज्योतिका राय जी ने एकदम सही कहा। और प्लांट रूट हेयर को हम क्या नहीं बोलते, ट्राइकोम नहीं बोलते, ये बात ध्यान रखिएगा। अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट सवाल पे। According to the fluid mosaic model the membrane is, क्या है भाई? फ्लूइड मोजेक मॉडल के हिसाब से मेम्ब्रेन क्या है आपके? Rigid, discontinuous, sheet like and fluid like. कैसी है जल्दी से बताओ कैसी है, कैसी है? According to the fluid mosaic model fluid membrane यानी जो आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसका नेचर कैसा है? आ, आ, आंसर, आंसर क्या बात है, बहुत सारे बच्चों के सही आप दे रहे हैं। अब्दुल जी, अजय जी, अभय प्रताप यानी कि हमारी प्रतीक्षा जी, रेशु जी, कहाँ से ऐप, कहाँ से आपका मतलब समझा नहीं बेटा मैं आपका, जल्दी जल्दी जल्दी। Good evening, good evening Surendra ji, good evening बेटा, गुड इवनिंग। निखत खातून जी बेटा लेट आयो, देर आए पर दुरुस्त आए। आयुष तिवारी जी सर कैसे ऐड होगा बेटा? टेलीग्राम आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा बेटा आपको। बाकी अभी मैं आपको बता दूँगा Telegram channel Jay nursing, Jay academy for nursing आप सर्च करना आपको मिल जाएगा। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर अबाउट सेक्शन में जाना यूट्यूब पे जय अकेडमी के, वहाँ सारे लिंक्स मिल जाएँगे आपको बेटा। व्हाट्सएप के, ब्रॉडकास्ट के, यूट्यूब के, इंस्टाग्राम के, सबके लिंक मिल जाएँगे। आप डेफिनेटली वहाँ पे जाके ज्वाइन जरूर करिएगा, because her social media handle पे, हर कंटेंट पे आपको कुछ अलग सी, कुछ अजीब अलग यूनिक चीज़ें आपको जरूर मिलेगी। क्लियर? ऑलरेडी बच्चे बहुत सारे एडेड हैं, आप भी जाके उन चीज़ों का बेनिफिट उठा सकते हो। एमसीक्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको मिलती है वहाँ पे, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको देखने को वहाँ मिलते हैं बेटा। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है भाई थर्टी फर्स्ट का? थर्टी फर्स्ट का करेक्ट ऑप्शन है फ्लूइड लाइक, नाम से ही पता चल रहा है भाई, बेकार क्वेश्चन था ये तो। आगे चलें, Question number 32, which of the following attributes of the membrane is most affected at the transition temperature? यानी कि ऐसे कौन से एट्रीब्यूट्स है, कौन सी प्रॉपर्टीज है ऐसी जो मेम्ब्रेन में सबसे ज्यादा इफेक्ट होती है जब टेम्परेचर क्या होता है, फ्लक्चुएट होता है। अब्दुल जी आप यूपी से हैं, डेफिनेटली बेटा बहुत अच्छी बात है। कार्तिका पांडे जी बेटा गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। जितने भी नए बच्चे आ रहे हैं ना उन सबसे मेरी रिक्वेस्ट है बेटा, बहुत अमेजिंग कंटेंट आपको यहाँ पे मिलता रहता है फिजिक्स केमिस्ट्री बायो को लेकर, एकेडमिक और नॉन एकेडमिक दोनों चीजें बेटा। आप एक बार चैनल पे आए हैं, विजिट करिए उसको, आप चीज़ों को देखिए कैसी कैसी चीज़ें यहाँ डिलीवर की जा रही है, और फिर ऐप को जाके देखिए, जय अकेडमी ऐप को, वहाँ पे भी आपके एजुकेशनल चीज़ें मिल रही है। जैसे यूपी से जो बच्चे हैं उनके लिए सफलता बैच यूपी के लिए स्टार्ट कर रखा है बेटा, आप उसको जाके ज्वाइन करिए। महाराष्ट्र से जो बच्चे हैं उनके लिए एमएससीटी का बैच, संघर्ष बैच है बेटा। जो राजस्थान के बच्चे हैं उनके लिए सारथी बैच स्टार्ट किया है, तो डेफिनेटली आप वहाँ पे जाके जुड़ सकते हैं बेटा। नहीं बेटा, टेलीग्राम वगैरह पे कहीं पे कुछ पैसे नहीं लग रहे हैं आपके। हाँ, पैसे आपके जो लग रहे हैं वो आपको बैच इनरोलमेंट के पैसे लग रहे हैं बेटा, जिसमें आपको डेली बेसिस पे चार live classes, उनकी पीडीएफ, उनकी डीपीपीज, एक्स्ट्रा मटेरियल्स, अदर कुछ भी सब्जेक्ट्स आपको जो है नीड नहीं है कि आप जीके कहीं और से पढ़िए, नर्सिंग एप्टीट्यूड कहीं और से पढ़िए, इंग्लिश कहीं और से पढ़िए, सारी चीजें आपको जय अकेडमी करवाएगी बेटा। Clear? More than hundred plus, hundred plus test series के साथ में आपको चीजें मिलेगी बेटा। साढ़े अट्ठारह हजार क्वेश्चन की प्रैक्टिस मैं आपकी करवा दूंगा आपके एग्जाम तक। तो एग्जाम में ये हालत रहेगी, अगर आपने मेरे को फॉलो किया तो आपको रहेगा सर डेटा तो चेंज हो रहा है, और कुछ क्वेश्चन तो ऐसे हैं जिसमें आपने डेटा भी चेंज नहीं किया सर, सीधे सीधे एग्जाम में आ गए आपके पढ़ाए हुए। क्लियर है? सुरेंद्र चौरसिया जी ओके बेटा, आप रेस्ट करिए। चलिए क्या बोला गया है, झिल्ली का, अच्छा which of the following, अच्छा तो पढ़ लिया हमने। तो कौन सा ऐसा है जो संक्रमण तापमान पे सबसे अधिक प्रभावित होगा? तो क्या प्रभावित होता है भाई? 32, जल्दी आंसर करो जल्दी से। तो करेक्ट आंसर is fluidity, क्योंकि वही तो उसकी मैटर थी। क्या होगा? टेम्परेचर बढ़ने पे फ्लूइडिटी बढ़ जाएगी। Question 33, the dash the degree of unsaturation of the fatty acid of the bilayer the dash the temperature before the bilayer gel, यानी बायलेयर की फैटी एसिड में असंतृप्त की डिग्री क्या होगी, मतलब असंतृप्तता कम होगी या ज्यादा होगी, ये पूछा गया है। तो बताओ भाई इसका आंसर क्या है। तो ध्यान रखना बेटा, अगर आपसे पूछे कि टेम्परेचर बढ़ाने के साथ साथ असंतृप्तता क्या हो जाएगी, ग्रेटर हो जाएगी, और उससे पहले कम रहेगी डेफिनेटली। तो करेक्ट आंसर क्या है बेटा, ए। ये पहला वाला सवाल ही था बेटा, ये पहला वाला सवाल ही था यहाँ पे आपका, क्योंकि जब फ्लूइडिटी बढ़ेगी तो डेफिनेटली उसकी सैचुरेशन भी पहले ज्यादा होगी फिर कम हो जाएगी। इसका आंसर करो 34 का। ओके, कॉलेज में पढ़ेंगे कोई दिक्कत नहीं बेटा, मैं तो खुद भी चाहता हूं कि आप सारे बच्चे सेलेक्ट हो जाओ और कॉलेज में पढ़ो। हर टीचर का एक सपना होता है बेटा, उसके बच्चे उससे आगे निकल जाए, और डेफिनेटली मेरा सपना है कि मेरे सारे बच्चे मुझसे आगे निकल जाए।
सोना सिंह जी यूपी से बेटा, डेफिनेटली आप जय अकेडमी आपको इंस्टॉल कीजिए और वहां पे विजिट करिए एक बार सफलता बैच को। आपकी यूपी के लिए बैच चल रहा है, बहुत मजा आएगा आपको। कान्हा जी आप धौलपुर यानी राजस्थान से हैं, डेफिनेटली आप सारथी बैच को विजिट करिए, मजा आएगा आपको। बैच में जो कंटेंट डिलीवर किया जा रहा है, जो फैकल्टी आपको पढ़ा रही है, बहुत अमेजिंग चीजें जाएगी आपकी। आप बस डीपीपी पे फोकस कीजिएगा। मैं हमेशा बोलता हूँ, हर बच्चे को बोलता हूँ, practice make a man perfect. और प्रैक्टिस आपको इस कदर इस तरीके से कराई जाएगी कि हंसते खेलते आपका प्रैक्टिस हो जाएगी। चालीस क्वेश्चन आप रोज कर पाओगे बेटा। और अगर आपने इतनी मेहनत की ना, सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता आपको। Because BSc nursing का एग्जाम हार्ड नहीं है बेटा। BSc NURSING का एग्जाम सिर्फ आपसे मांगता है आपकी कॉन्टिन्यूटी, आपकी कंसिस्टेंसी, आप कितने नियमित हैं खुद के लिए। अगर आप नियमित हैं, संयमित हैं, तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन होकर रहेगा बेटा। इलेवन ट्वेल्थ एनसीईआरटी बेटा, अब्दुल जी इलेवन ट्वेल्थ एनसीईआरटी बेटा। क्लास राज बेटा, क्लास आपकी आठ बजे से शुरू होती है बेटा। क्लास आपकी डेली बेसिस पे रोज आपकी आठ बजे शुरू होती है। चलिए इसका आंसर करिए, क्या बोला गया, which of the following molecules affect the mobility of fatty acyl chain in the plasma membrane. यानी निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा है जो फैटी एसिड असाइल चेन जो है वो गतिशीलता को प्रभावित करेगा? कौन है भाई ऐसा? तो हमको पता है हमारी एनसीईआरटी में ये डायग्राम लिखा हुआ है, डायग्राम बना हुआ है, चीजें लिखी गई है कि फ्लूइडिटी को मेंटेन करने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? कोलेस्ट्रॉल भाई साहब हार्ट अटैक के लिए भी जिम्मेदार है ये, ये हार्ट अटैक के लिए भी जिम्मेदार है। सर जीएनएम की क्लास चाहिए, ऋषि कुमार जी जीएनएम के लिए भी डेफिनेटली सेपरेट बैच है बेटा, आप, आप वो बैच ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन मैं हमेशा बोलूंगा बैच ज्वाइन करने से पहले एक बार मुझसे बात जरूर करिएगा, because आप कहीं भी अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं आप चीज़ों को ठोक बजा के चीज़ों को चेक करो कि मुझे जो पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूँ क्या वो सही जगह कर रहा हूँ। तो उसके लिए बेटा आप एक बार मुझसे बात करोगे तो मैं आपको सारी चीज़ें आपके हिसाब से बता पाऊंगा कि बेटा आपको ये बैच ज्वाइन करना है और करना है तो क्यों करना है, नहीं करना है तो क्यों नहीं करना है, ठीक है। तो डेफिनेटली बेटा आप कर सकते हैं, एएनएम जीएनएम का बैच भी कर सकते हैं। जय जी क्या बात है, थर्टी फोर का आंसर बी ये दिया है आपने, बट बी आंसर नहीं है बेटा, answer is C, cholesterol. Cholesterol heart attack का रीजन बनता है आपका, एटीरियोस्क्लेरोसिस जो है वो यहां देखने को मिलता है। नेहा शर्मा सिक्सटी फाइव मतलब पंद्रह लाइक्स दूर है, अपन कर सकते हैं। एक बार शेयर करके आ जाओ अपने सारे ग्रुप्स में, सबको बुला लो कि जल्दी से आ जाओ फटाफट से, आज सर ने बोला अस्सी लाइक पूरा करेंगे, जल्दी आ जाओ। करेक्ट आंसर आप करते हैं thirty five. Which of the following occur in the membrane when the temperature is lowered? क्या बोला गया, तापमान कम होने पे झिल्ली में से क्या होता है? भाई टेम्परेचर कम हो रहा है तो झिल्ली पर क्या होगा? टेम्परेचर कम हो रहा है, सर्दी बढ़ रही है, टेम्परेचर कम हो रहा है। Yadav ji sir free classes नहीं है क्या? बेटा फ्री क्लासेस ही तो है, यूट्यूब पे कौन सा पैसा लग रहा है बेटा, कंप्लीटली फ्री क्लासेस है बेटा। सर नेक्स्ट क्लास का कौन सा टॉपिक है बता दीजिए। नेक्स्ट क्लास का कौन सा टॉपिक है? नेक्स्ट क्लास में कौन सा टॉपिक बता लिए आप बताओ, आप लोग बताओ, नेक्स्ट क्लास में वो टॉपिक ले लेंगे।
नेक्स्ट क्लास का टॉपिक आप डिसाइड कर लो, मैं वो ले लूंगा बेटा। अगर दस बच्चों ने एक टॉपिक बताया वही टॉपिक डिसाइड करेंगे अपन। दस बच्चे होने चाहिए। क्लियर? चलिए, तो कौन क्या होगा भाई जल्दी से बताओ। टेम्परेचर कम कर रहे हैं हम, अगर हमने टेम्परेचर को कम किया तो क्या हो जाएगा बेटा, वो डीसैचुरेट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डीसैचुरेट हो जाएगा। सर मुझे तो कुछ नहीं आता, कुछ नहीं आता, कोई बात नहीं बेटा, आ जाएगा। सर क्लास कब एंड होगी? क्लास बेटा पांच क्वेश्चन और बचे हैं, तो मुझे लगता है शायद पांच छह मिनट और चलेगी, फिर खत्म। क्लियर है? निखत खातून जी, ए नहीं बेटा, डीनेचुरेशन में टूट जाता है बेटा, आप गलती कर गए। देखो डीनेचुरेशन में क्या होता है, डीएनए ब्रेक हो जाता है, डीएनए ब्रेक होता है बेटा। और डीएनए ब्रेक कब होगा? जब आपका टेम्परेचर बढ़ जाएगा। यहां उसने बोला है तापमान कम करना, तो सैचुरेट हो जाएगा, यानी डीसैचुरेशन देखने को मिलता है बेटा। क्लियर? क्वेश्चन नंबर 36, आंसर बेटा इसका, lipid raft are patches of cholesterol and lipid raft, raft का मतलब होता है जहाज, छोटी सी जो जहाज होती है ना, छोटी सी लकड़ी की बनी हुई नाव बोल रहे हम, उसको बोलते हैं राफ्ट। तो लिपिड का ऐसा राफ्ट होता है, are patches in the cholesterol, यानी कोलेस्ट्रॉल के पैचेस होते हैं बेटा, वो क्या होते हैं, उनको क्या बोलते हैं, ये पूछा गया आपसे। लिपिड के राफ्ट को क्या बोलते हैं? तो लिपिड जब शब्द आता है बेटा तो वहां आता है स्फिगो। क्या आता है? Sphigo. It's called sphingolipid. Clear है बेटा? मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस बच्चे बोल रहे हैं। Sir UP entrance exam English में होती है? बिल्कुल ऋषु जी, बिल्कुल इंग्लिश में होती है बेटा। Plant physiology, animal kingdom, animal kingdom ले चुके बेटा Ayush Tiwari ji, last to last class जो थी वो एनिमल किंगडम की थी आपकी। मैक्सिमम किसके व्यूज आते हैं देखते हैं कि मैक्सिमम कौन सा, ह्यूमन फिजियोलॉजी, अभी तक तो सारे अलग आए हैं। माइंड मिस्टेक, कोई बात नहीं बेटा। हाँ बेटा परसों ही स्टार्ट हुआ है यादव जी, बिल्कुल आप बैच ज्वाइन कर सकते हैं। ये टेंशन मत लीजिए कि बैच कब ज्वाइन हुआ, बिकॉज आपके बैच में जो भी क्लासेस हुई है वो मैं वन शॉट के माध्यम से आपकी दोबारा वापस हर चीज रिवाइज कराऊंगा इन live classes सारे सब्जेक्ट्स में, तो डोंट वरी बेटा। ऋषि कुमार जी जीएम के लिए बिल्कुल बैच है बेटा, आप उसको ज्वाइन करिए बेटा, बिल्कुल। आइए 36 का डी आंसर कर रहे हैं, स्फिगोलिपिड, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आप चलते हैं आगे 37 पे। In the experiment of in experiment to demonstrate the mobility of membrane protein which cell are fused with human cell. यानी जब हम एक्सप्लेन करते हैं प्लाज्मा झिल्ली यानी सेल मेम्ब्रेन जो है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है उसके नेचर को कि वो फ्लूइडिटी शो करती है, उसके लिए हम किन कोशिकाओं के बारे में बात करते हैं, किसके साथ फ्यूज करते हैं उन कोशिकाओं को, बताओ भाई जल्दी से। अब ये क्वेश्चन का आंसर तो देना ही बनता है। सर मैंने आज, आज मैंने क्लास मैंने सिर्फ सुना, आंसर नहीं दिए, सॉरी सर जी, काम कर रही थी मैं। ओके बेटा कोई बात नहीं बेटा, बहुत बढ़िया। सर मेरा नाम अंजलि तिवारी है। ओके बेटा ओके।
Animal structure, okay, gravitation. बेटा मोहित चौरसिया जी आपको शायद पता नहीं है, मैं फिजिक्स केमिस्ट्री BIOLOGY तीनों पढ़ा सकता हूं। पुराने बच्चों से पूछो या फिर यूट्यूब पे जाके क्लासेस देखो बेटा, मैं तीनों सब्जेक्ट पढ़ा सकता हूं बेटा। और मैंने पढ़ाए हैं, सकता नहीं, मैंने पढ़ाए हैं और पढ़ा के ही अल्टीमेट रिजल्ट दिए हैं बेटा, तीनों सब्जेक्ट्स। एंड not even तीनों सब्जेक्ट्स, मैंने पांच सब्जेक्ट पढ़ाए हैं बेटा। नर्सिंग एप्टीट्यूड भी मैंने पढ़ाया है, जीके भी मैंने पढ़ाया है। हाँ, इंग्लिश पढ़ाने का वक्त नहीं मिला, वरना वो भी पढ़ा लेते। चलें आगे, 37 का बी आंसर कर रहे हैं बच्चे। आ, बेटा B answer is not a correct answer. हम जो भी एक्सपेरिमेंट करते हैं किस पे करते हैं भाई? चूहों पे। तो हमने यहीं पे किए हैं बेटा, हमने यहीं पे किए हैं। इंग्लिश ग्रामर की क्लास बेटा, आ, ये जो आपके एडिशनल सब्जेक्ट्स हैं उनकी क्लासें आपकी मार्च में होगी, क्योंकि मार्च तक का टारगेट है कि हम पूरा सिलेबस कंप्लीट कर चुके होंगे, टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर चुके होंगे हमारी बेहतर मेजर माइनर वाली, और उस वक्त फिर हम स्टार्ट करेंगे आपके एडिशनल सब्जेक्ट्स। तो एडिशनल सब्जेक्ट्स हम अपने लाइव क्लासों में कवर करेंगे और हमारे जो मेन सब्जेक्ट्स हैं वो टेस्ट सीरीज के माध्यम से टेस्ट के अंदर हम रिवीजन करेंगे बेटा। क्लियर? बिल्कुल, मेरे बच्चों को पता है बेटा, मैंने यहीं इसी चैनल पे क्लासेस ली है, आप जाके पीछे की क्लासों को चेक करके आओ। वन शॉट क्लासेस लिए ऑल सब्जेक्ट्स की, MCQ क्लासेस लिए ऑल सब्जेक्ट्स की। क्लियर? एडिशनल सब्जेक्ट्स आपके मार्च से स्टार्ट है, क्योंकि आ, मुझे भी पता है कि आप लोगों को अभी एडिशनल सब्जेक्ट्स पे आप फोकस नहीं करोगे और करना भी नहीं चाहिए। बायोटेक्नोलॉजी ओके नंदनी बेटा ओके। तो एडिशनल सब्जेक्ट्स आपके स्टार्ट होंगे आफ्टर मार्च। चलिए आगे चलें, 38 पे बात करें, which phenomena are made use of an technique FRAP, यानी एफरैप टेक्निक किस घटना से, किस घटना में उपयोग किया था बेटा। अब एफरैप टेक्निक का उपयोग किस घटना में करते हैं, तो ध्यान रखना आप लोग। सर नेक्स्ट चैप्टर कौन सा होगा बता दें सर। तो घड़ी बजुला कर दसत नहीं, मिनिस्टर नहीं, मिनिस्ट्यूनर, मिनिस्ट्यूनर बेटा आपकी भाषा मैं समझ नहीं पा रहा हूं। अब्दुल जी गुड नाइट बेटा, गुड नाइट, गुड नाइट। कल का टॉपिक चलो बता देता हूं बेटा मैं। कल का टॉपिक होगा हमारा, हमारा बायोटेक। क्या होगा? बायोटेक। कल हम बायोटेक्नोलॉजी डिस्कस करेंगे बेटा, बायोटेक के क्वेश्चन करेंगे, तो पढ़ के आओगे सारे, ठीक है। चलो करते हैं। तो यानी एफरैप के बारे में बात करते हैं, एफरैप का करेक्ट आंसर क्या है ध्यान रखना बेटा, फ्लोरोसेंस में काम लेते हैं, यानी जब चमक पैदा की जाती है ना बेटा, चमक, कोई चीज चमकती है, कोई चीज चमकती है तो वो चमक पैदा करने में बेटा इसको यूज करते हैं अपन एफरैप को, ठीक है। जैव प्रौद्योगिकी, बिल्कुल बेटा जैव प्रौद्योगिकी।
अब यहां which type of molecule are used at in STP, यानी एसटीपी पे किस टाइप के मॉलिक्यूल जो है वो उनको यूज करते हैं बेटा। अब बताओ एसपीटी पे क्या यूज करते हैं भाई? एसपी सर मैं आपको लाइक कर दी, क्या बात है, thank you बेटा, थैंक यू सो मच। 80 तक का टारगेट है, हो जाएगा पूरा, डोंट वरी। चलिए भाई एसपीटी पे हम क्या यूज करते हैं जल्दी से बताओ, एसपीटी पे हम क्या यूज करते हैं? बिल्कुल बायोटेक्नोलॉजी, बिल्कुल मजा आएगा। कोई बात नहीं बेटा, गलतियां करके ही इंसान सीखता है, गलतियां करनी चाहिए। करेक्ट आंसर क्या है 39 का, जल्दी से। अच्छा घड़ी बीच में आती है तो नोट्स, नोट्स नहीं लिख पाती। ओके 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 ओके, अब समझ में आ गया। अभी आई थिंक सही है बेटा, है ना? अच्छा क्वेश्चन समझ नहीं पाए, ओके। देखो बेटा आपसे ये पूछा गया है कि एसपीटी जो है उसके अंदर कौन से मॉलिक्यूल को हम यूज करते हैं, तो ध्यान रखना एसपीटी एक प्रोसेस है जिसमें हम गोल्ड पार्टिकल को यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? गोल्ड पार्टिकल को यूज करते हैं। आप देखो in a technique work of single particle tracking, यानी एसपीटी सिंगल पार्टिकल को हम जब ट्रैक करते हैं तो उसमें इंडिविजुअल मेम्ब्रेन के अंदर प्रोटीन को जो है लेबल कर दिया जाता है, किससे? गोल्ड पार्टिकल से। तो जहां जहां वो गोल्ड पार्टिकल जाएगा वहां वहां हम उसको क्या करेंगे? ट्रैक करेंगे बेटा। क्लियर? तो एसपीटी क्लियर है बेटा। अब आज की क्लास का अंतिम सवाल देखते हैं, इसका आंसर सबसे पहले कौन करता है। देखें जोश आ गया, सब तैयार हो? कल सर ऑप्शन हिंदी में भी लेना है, बिल्कुल बेटा, कल सर ऑप्शन हिंदी में लेंगे बेटा, बिल्कुल लेंगे। इसका आंसर करो। The use of optical tweezer in membrane biology was done to confirm the dash nature of membrane. यानी कि झिल्ली जीव विज्ञान में ऑप्टिकल चिमटी का उपयोग झिल्ली की किस प्रकृति को पुष्टि करने के लिए किया जाता है। यानी ऑप्टिकल चिमटी मतलब बेटा प्रकाशिकी चिमटा, चिमटा होता है ना, इससे हम रोटी क्या करते हैं, उलटते हैं, और बहुत सारी और चीजें, चिमटा काटते भी अपन, है ना, कोई बदमाशी करता हो तो जी चिमटा काट देते हैं, नहीं बदमाशों। तो अब बताओ वो क्या होता है, चिमटा मतलब क्या हो गया? चिमटा काटा हमने, जब हमको खुद को कोई चिमटा भरता है तो क्या स्किन साथ में जाती है क्या, वापस नेचर हो जाए? मैंने पकड़ा, छोड़ा, वापस हो गया। तो ये क्या शो कर रहा है? ये शो कर रहा है कि स्किन क्या है मेरी, फ्लूइड नेचर की है, और क्या हो रहा है, इलास्टिक नेचर की है। यानी करेक्ट ऑप्शन इज, लोकेश जी हिंदी में भी लेंगे बिल्कुल, इलास्टिक। करेक्ट ऑप्शन क्या है बेटा? Elastic is the correct option. Vijay Lakshmi ji क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश, क्या बात है। काफी सारे बच्चों ने करेक्ट आंसर दिए हैं डेफिनेटली। एंड बेटा एक बार जाने से पहले वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा अपने फ्रेंड्स में, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स पे, अपने इंस्टाग्राम पे, इतने सारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, आप सारे के सारे शेयर करते हो, एक शेयर इधर भी, ठीक है। और बहुत सारी चीजें जो मेरे को आपके साथ शेयर करनी है वो मैं आपके साथ कर लेता हूं। देखो बेटा टेलीग्राम चैनल जो बच्चा बोला था वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकता है। ये टेलीग्राम चैनल आपको दिख रहा है जहां पीडीएफ नोट्स वगैरह आपको सारी चीजें मिल जाएगी बेटा। व्हाट्सएप नंबर मेरे खुद के आपको पता है, वो आप देख सकते हैं, या मैं छुपा लेता हूं अपने आप को, है ना, सरप्राइज है, 8619850532, ठीक है बेटा। अब आगे चलें, ये सारी फैकल्टीज आपको पढ़ाती है बेटा। इनके अलावा भी विजय सर जो है, इनका कल वीडियो आया था, आप उनके साथ देखिए, वो ऐप के अंदर ऑलरेडी पढ़ाते हैं, उनके पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो यूट्यूब पे भी क्लास ले पाए, बट डेफिनेटली वो आप लोगों के लिए टाइम निकाल रहे हैं कि सर नहीं मैं यूट्यूब पे बच्चों को पढ़ाऊंगा, बच्चे जानेंगे, बच्चे सीखेंगे, कुछ नया सीखेंगे और इस लेवल तक सीखेंगे कि जिसको क्वेश्चन बनने लगे, उनको सवाल समझ में आने लगे। वंदना जी बिल्कुल बिल्कुल बेटा, आपका नाम बिल्कुल है बेटा, सबसे पहले है। इसके बाद में बेटा 2000 MCQ question की जो सीरीज हमारी चल रही है उसमें BIOLOGY का सेगमेंट है हमारा, फिजिक्स केमिस्ट्री की ऑलरेडी बेटा पंद्रह पंद्रह सत्रह सत्रह क्लासें आ रखी है बेटा, ठीक है। तो आप उन क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। केमिस्ट्री फिजिक्स की क्लासेस चल रही है, पिछले आठ सालों से हम लोग पढ़ा रहे हैं BSc NURSING वालों को, तो डेफिनेटली आप भी ज्वाइन कर सकते हैं बेटा। वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे आपको, पीडीएफ नोट्स मिलेंगे आपके अंदर, चैप्टर वाइज टेस्ट होंगे आपके, वन शॉट क्लासेस होगी, डाउट सेशंस आपके होंगे बेटा। आपको हर तरीके से वो सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाएगी जिससे आपका सिलेक्शन बेहतर हो पाए। हिंदी इंग्लिश मीडियम के अंदर क्लासेस होती है बेटा definitely. Ayush ji chemistry class definitely बेटा आपकी जो क्लासेस है वो रेगुलर बेसिस पे होगी। एग्जाम बेस्ड टेस्ट है, दस मॉडल पेपर आपको मिलेंगे, पंद्रह साल के प्रीवाई क्यू पेपर्स आपको मिलेंगे बेटा। डेली बेसिस पे क्लासें आपकी होती है और मैं हमेशा बोलता हूँ आपका सिलेक्शन सिर्फ आपके हाथ में है, कोई शॉर्टकट नहीं है बेटा। अगर कोई इंसान बोलता है कि तुम ये कर लो वो कर लो, कुछ नहीं होगा उससे। अगर आप छोटा छोटा एफर्ट रोज करते हो, इसलिए मैं बोलता हूँ आपको जो डीपीपी मिलती है बेटा, जो ऐप के बच्चे उनको पता है डीपीपी क्या है। डीपीपी एक दस क्वेश्चन का सेगमेंट है जो आपको टेस्ट फॉर्मेट में मिलता है। अगर आप ये करते हो तो सिलेक्शन कोई नहीं छीन सकता आपसे, कोई भी नहीं छीन सकता, आप खुद भी नहीं छीन सकते। क्लियर? नहीं ज्योतिका राय बिल्कुल नहीं बेटा, आपके कमेंट्स देखे मैंने, रिप्लाई भी किया, आपने आंसर भी किया लास्ट क्वेश्चन का। क्लियर है बच्चा पार्टी? महाराष्ट्र वालों के लिए संघर्ष बैच है ऑलरेडी, आप झारखंड वाले जो बच्चे हैं उनके लिए सक्षम बैच है, हरियाणा वालों के लिए दंगल बैच है बेटा आपका, पंजाब के लिए समर्थ, जो एफएमसी की बच्चियां हैं मेरी उनके लिए बेटा दो सौ बीस सीट के लिए, जैसे प्राची बेटा है, ठीक है, तो ये सारे बच्चे जो है वो एमएनसी के अंदर है बेटा। उत्तराखंड वालों के लिए ब्रह्मास्त्र बैच, जम्मू कश्मीर वालों के लिए जुनून बैच है आपका। तो ये तमाम बैचेस बेटा आप लोगों के लिए ही हैं, जैसे AIIMS के लिए उम्मीद बैच, राजस्थान वालों के लिए सारथी बैच, यूपी के लिए सफलता बैच है आपका, एमपी वालों के लिए समर्पण बैच है। तो तैयारी इस बार इस शिद्दत से करो कि सिलेक्शन झक मार के हो, तैयारी इतनी शिद्दत से करो कि सिलेक्शन झक मार के हो। सर मेरे यूपीसीईटी के अंदर इक्यानवे मार्क्स हैं, डेफिनेटली बेटा आप इसको और अच्छा स्कोर कर सकते हो, क्योंकि आपको भी पता है कि यूपीसीईटी में अगर नंबर लेके आना है तो एक सौ पच्चीस प्लस नंबर तो लाने ही पड़ेंगे। क्लियर है बेटा? बिल्कुल बिल्कुल लेके आऊंगा कान्हा जी, प्रॉमिस है मेरा, कल आपको हिंदी में मिलेंगी बेटा चीजें। क्लियर है? आप जय अकेडमी का ऐप इंस्टॉल कीजिएगा, प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा बेटा लिंक, एंड डेफिनेटली सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिल जाएगी, आप उनको इंस्टॉल कीजिए। एंड डेफिनेटली एक मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, जब आप ऐप को इंस्टॉल करते हो अंदर जाके आप कंटेंट देख के आइए, सारी चीज़ें देख के आइए बेटा, डेमो क्लासेस देखिए, फ्री मटेरियल्स देखिए, बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी किस तरीके से चल रही है। एंड उसको देख के आने के बाद में आपको जो अच्छा लगता है, आप पॉजिटिव नेगेटिव जो भी आप रिव्यू देना चाहते हैं वो रिव्यू जरूर दीजिएगा, बिकॉज आपके छोटे छोटे रिव्यू से मैं अपने आप को इंप्रूव कर पाता हूँ, क्योंकि कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता, मैं तो बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं हूँ, तो मैं हमेशा अपने आप को इवॉल्व करता हूँ, हमेशा अपने सिस्टम को इवॉल्व करता हूँ। चेतन राम जी थैंक यू बेटा, थैंक यू।
और ये रिजल्ट भी निकाला था बेटा यूपीसीटी के अंदर मैंने पढ़ाया था, इतने सारे क्वेश्चंस हूबहू आए जो मैंने पढ़ाया था पिछले सिर्फ सत्ताईस अट्ठाईस दिनों के अंदर एग्जाम से पहले। क्लियर? क्योंकि हम पिछले आठ सालों से ऑफलाइन पढ़ा रहे हैं, इस साल हमने ऑनलाइन स्टार्ट किया बेटा। आ, जगदीश परियार जी, आज जेनेटिक्स की ही क्लास थी, आप लेट आए बेटा थोड़ा। शुरू के क्वेश्चन आप उठा के देखिए, मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स ली थी बेटा। अगर आप शायद मेंडेलियन जेनेटिक्स के बारे में बात करेंगे तो हम डेफिनेटली वो भी ले लेंगे बेटा। नोबिता जी गुड नाइट बेटा, गुड नाइट। एक बार जाने से पहले सारे बच्चे सेशन को जरूर लाइक करिएगा। ये आप जैसे ही बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हैं जिन्होंने सपोर्ट दिया था, उनके स्टेटस मैंने लगा रखे हैं बेटा। बहुत सारे प्यार मिलता है आप लोगों का, और आप लोगों के प्यार के बदौलत ही मैं खड़ा रह पाता हूँ आप लोगों के सामने बेटा। तो बहुत सारे बच्चे हैं, तो डेफिनेटली आप जय अकेडमी आपको इंस्टॉल कीजिए एंड जुड़ जाइए आज से अपनी एक सिलेक्शन की सीट के लिए कि मेरे को एक सीट चाहिए ही चाहिए, चाहे कुछ भी हो। तो डेफिनेटली उस एक सीट के पीछे भागिए आप। अगर किसी चीज़ को शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात उसे मिलाने में जुट जाती है बेटा, बिल्कुल। तो अपनी एक सीट के लिए शिद्दत से चाह लो, सिर्फ एक साल, मुझे कोई ड्रॉप नहीं चाहिए, कुछ नहीं करना, मुझे बस इस साल सिलेक्शन चाहिए। सिलेक्शन होके रहेगा, बस आपका ये डेडिकेशन आपके साथ होना चाहिए। BSc NURSING कोई बड़ा एग्जाम नहीं है बेटा, BSc NURSING कोई ऐसा बड़ा एग्जाम नहीं जिसमें आपको लगे कि मेहनत करनी है मुझे अठारह अठारह घंटे पढ़ने हैं, बिल्कुल नहीं। अगर आप क्लास के साथ में सिर्फ चार से साढ़े चार घंटे पढ़ते हो ना, बहुत है। मैं ये नहीं बोलूंगा घंटे भर में सिलेक्शन हो जाएगा, घंटे भर में बेटा वीडियो ही नहीं देख पाओगे आप, क्लास ही नहीं अटेंड कर पाओगे तो कैसे सिलेक्शन होगा। एक प्रॉपर मैनर में आप साढ़े चार पाँच घंटे पढ़ते हो ना, बहुत है आपका, आप आराम से सिलेक्ट हो जाओगे। क्लियर है बेटा? चलिए good night, good night Manisha Pandey ji, good night सारे बच्चों को good night. And definitely counselling से रिलेटेड बातें बेटा काउंसलिंग में करेंगे। अच्छा मराठी लैंग्वेज थी बेटा, थोड़ी थोड़ी आती, थोड़ी थोड़ी सीख जाऊंगा मैं आप लोगों के साथ में, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, शुभ रात्रि।